आईपीएल 2024 में केकेआर चैंपियन बनी है। जाहिर तौर पर केकेआर की बड़ी तारीफ हो रही है क्योंकि तीन बार केकेआर चैंपियन बन चुकी है। लेकिन जब हम कभी केकेआर के इतिहास को उठाकर देखते हैं तो सबसे पहली बार केकेआर 2012 में चैंपियन बनी थी। और 2012 में केकेआर को जिस इंसान ने चैंपियन बनाया था, फाइनल का जो मैन ऑफ द मैच थे, वो मेरे साथ मौजूद हैं। नाम है manvinder bisla. Manvinder bisla की उस वक्त बड़ी चर्चा हुई थी जब महेंद्र सिंह धोनी पीक पर थे। 2011 का वर्ल्ड कप टीम इंडिया को जिता कर आए थे। 2012 में जब मैदान पर उतरे तो ऐसा लग रहा था कि शायद धोनी को हराना किसी के बस की बात नहीं है, धोनी की रणनीति को फेल करना शायद कोई सोच भी नहीं सकता। लेकिन एक इंसान था जो खड़ा रहा, जिसने अपने बल्ले के दम पर वो कारनामा कर दिया जो अब इतिहास के पन्नों में दर्ज हो गया है। और KKR पहली बार चैंपियन बनी थी दो हज़ार दो में। पार्थिव पटेल कैप्टन थे आपके। तो देखिए, आप भी विकेट कीपर थे, पार्थिव पटेल भी विकेट कीपर थे, आप, लेकिन आपको एक बल्लेबाज के तौर पर चुना गया था क्योंकि देख चुके थे सेलेक्टर्स की बल्लेबाज के तौर पर आप उस वक्त बहुत बढ़िया कर रहे थे घरेलू घरेलू क्रिकेट में। तो जब अंडर 19 विश्व कप में आप गए 2002 में, अगर मैं गलत नहीं हूं तो शायद उस टूर्नामेंट में आपने सबसे ज़्यादा रन भी बनाए थे टीम इंडिया की तरफ से, सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ी थे आप। और फाइनल भी, भी टीम इंडिया पहुंची थी, हालांकि सेमीफाइनल में, हालांकि जीत नहीं पाई थी, सपना टूट गया था, लेकिन बहुत अच्छे रन बनाए थे आपने, बहुत कमाल की बल्लेबाजी की थी।
बिल्कुल। सेमीफाइनल।
उसके बाद आपको लगा कि क्योंकि पार्थिव भी विकेट कीपर हैं, आप भी विकेट कीपर थे, कहीं कुछ मिस हो रहा है विकेट कीपर के तौर पर, क्योंकि आप, आपकी पहचान वही थी। एयर इंडिया के लिए भी आप खेले हैं, कई सालों तक एयर इंडिया के लिए खेले हैं। महेंद्र सिंह धोनी आपकी टीम में रहे, बहुत बड़े बड़े दिग्गज आज की जो क्रिकेट के नाम है वो आपके साथ खेले हैं। एक मैच की कहानी मैं पढ़ रहा था और आपसे जो सुनना चाहूँगा, बड़ा दिलचस्प कहानी है कि महेंद्र सिंह धोनी और आप आमने सामने बल्लेबाजी कर रहे थे। उस मैच में आपने बहुत महेंद्र सिंह धोनी से ज़्यादा रन बनाए थे और मैंने मैन ऑफ द मैच भी आप थे।
नहीं, man of the match Mahendra Singh Dhoni थे।
अच्छा, मैन ऑफ द मैच वो थे, लेकिन आपने रन अच्छे बनाए थे, टीम को जिताया था। वो मैच की क्या कहानी है? क्या कभी, क्योंकि धोनी आपको जानते थे, आपके साथ खेले भी हैं एयर इंडिया में, आईपीएल में भी आपको देखा है, क्या कैप्टन क्योंकि धोनी रहे थे, आपको कभी अप्रोच किया टीम इंडिया के लिए? क्या आरसीबी में virat kohli की उतनी चलती है?
चलती होगी बिल्कुल, why not.
आ, ये भी मैंने सुना है कि आपको लगा था कि मौका मिलेगा नहीं तो प्रैक्टिस करनी भी बंद कर दी थी आपने, कम कर दी थी प्रैक्टिस, क्योंकि मौका तो मिलेगा नहीं भाई, ब्रेंडन मैकुलम है, कैसे मुझे खिलाया जाएगा, तो प्रैक्टिस करनी भी बंद कर दी थी। पहले तो वो किस्सा मुझे बताइए, कैसे ब्रेंडन मैकुलम को बाहर करके, क्योंकि बड़े खिलाड़ी थे लेकिन आपके चक्कर में ब्रेंडन मैकुलम को भी बाहर होना पड़ा, वो क्या कहानी है? Gambhir के कैप्टनसी का सवाल मैं इसलिए भी पूछ रहा हूं क्योंकि जब धोनी को कैप्टन बनाया जा रहा था 2007 टी ट्वेंटी विश्व कप जब शुरू हुआ था, तो धोनी को जिम्मेदारी दे दी उस टीम में, लेकिन Gambhir का बहुत बड़ा किरदार था। आप एज ए सीनियर खिलाड़ी की बात कर लीजिए, मैंने सवाल सहवाग सर से भी पूछा था, मैंने कहा कि आपको रिग्रेट होता है कभी कि आपको कैप्टन होना चाहिए था उस सीरीज में, क्योंकि एज ए सीनियर खिलाड़ी तो आप थे, आपको मौका मिलना चाहिए था। उन्होंने बोला हाँ बिल्कुल मुझे <laughs> सहवाग चलो नहीं, लेकिन Gambhir भी तो सीनियर खिलाड़ी थे, अच्छे खिलाड़ी थे, और फाइनल में Gambhir ने रन भी बनाए थे पाकिस्तान के खिलाफ। मेरा सवाल इसलिए भी है क्योंकि Gambhir ने ना केवल टीम इंडिया को चैंपियन बनाया है बल्कि KKR को बनाया। अभी गौतम Gambhir से बात होती है आपकी हाल के दिनों में?
बिल्कुल होती है।
बिल्कुल होती है। <laughs> KKR को छोड़कर टीम इंडिया में जा रहे हैं, कैसा लग रहा है? मतलब टीम इंडिया में जाने के बाद कुछ बदलेगा आपको लगता है? आज दुनिया सुनील नरेन को बल्लेबाज के तौर पर जानते हैं कि आते हैं चौका छक्के मारने शुरू कर देते हैं। आज से 10-12 साल पहले सुनील नरेन कैसे थे जब आप बताते थे कि बल्ला आप भांग के खेलते थे? <laughs> Rohit शर्मा को लेकर आईपीएल में क्या बवाल मचा आपने देखा 2024 में?
क्या बवाल मचा?
ऐसा भी खबर आ रही है कि शायद मुंबई को छोड़ने वाले हैं। अगर छोड़ेंगे तो किस टीम में आपके हिसाब से जाना चाहिए Rohit शर्मा?
जो ऑक्शन में सबसे ज़्यादा पैसे देगा?
<laughs> तो नमस्कार, मैं हूं अभिषेक त्यागी। आईपीएल 2024 में केकेआर चैंपियन बनी है। जाहिर तौर पर केकेआर की बड़ी तारीफ हो रही है क्योंकि तीन बार केकेआर चैंपियन बन चुकी है। लेकिन जब हम कभी केकेआर के इतिहास को उठाकर देखते हैं तो सबसे पहली बार केकेआर 2012 में चैंपियन बनी थी और 2012 में केकेआर को जिस इंसान ने चैंपियन बनाया था, फाइनल का जो मैन ऑफ द मैच थे, वो मेरे साथ मौजूद हैं। नाम है manvinder bisla. Manvinder bisla की उस वक्त बड़ी चर्चा हुई थी जब महेंद्र सिंह धोनी पीक पर थे, 2011 का वर्ल्ड कप टीम इंडिया को जिता कर आए थे। 2012 में जब मैदान पर उतरे तो ऐसा लग रहा था कि शायद धोनी को हराना किसी के बस की बात नहीं है, धोनी की रणनीति को फेल करना शायद कोई सोच भी नहीं सकता। लेकिन एक इंसान था जो खड़ा रहा, जिसने अपने बल्ले के दम पर वो कारनामा कर दिया जो अब इतिहास के पन्नों में दर्ज हो गया है और KKR पहली बार चैंपियन बनी थी। manvinder bisla जी मेरे साथ मौजूद हैं। सर सबसे पहले धन्यवाद आपका, आप हमारे साथ आई।
धन्यवाद त्यागी।
<laughs> सर सबसे पहला सवाल, देखिए क्रिकेट के बारे में तो लोग आपसे पूछते ही हैं, मैं क्रिकेट के पर भी आऊँगा, आईपीएल पर भी आऊँगा, आपके पर्सनल करियर पर भी आऊँगा। शुरुआत जो 2002 की बात करूँगा जब आप टीम इंडिया के साथ गए थे अंडर 19 पर। लेकिन उससे पहले क्योंकि आप हरियाणा से आए हैं और छोटे से गांव से बहुत स्ट्रगल किया है, कैसे आपका सफ़र शुरू हुआ? क्योंकि आपके पिता भी खेल खेला करते थे, तो क्या परिवार से मोटिवेशन मिला, किस तरीके से आपका करियर शुरू हुआ, कितनी उम्र में आप क्रिकेट खेलना शुरू कर दिए थे?
देखिए, मुझे ऐसा लगता है कि जब आप हरियाणा की बात करते हैं ना, तो हरियाणा में हर घर में खिलाड़ी है।
हम्म हम्म खून में, हरियाणा के खून में खेला।
बिल्कुल, आप देखेंगे कहीं भी आप बस में भी ट्रैवल करेंगे, आप बस में निकल जाइए, हरियाणा के किसी भी रोड से जा रहे होंगे, आपको लोग भागते हुए मिलेंगे, कुश्ती करते हुए मिलेंगे, कोई ना कोई गेम खेलते हुए ज़रूर मिलेंगे।
हम्म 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 बिल्कुल बिल्कुल।
तो हरियाणा के तो हर गांव में, हर घर में एक आपको खिलाड़ी मिलता ही मिलता है।
हम्म
मेरे पिताजी बहुत स्पोर्ट्स माइंडेड हैं, तो मतलब पहले वॉलीबॉल काफ़ी खेले हैं, कुश्ती काफ़ी करी हुई है।
हम्म हम्म।
अगर आप देखते हैं कबड्डी बहुत खेला करते थे गाँव में तो मुझे वहाँ से प्रोत्साहन मिला।
हम्म।
और जब भी खेलने की बात आती है ना तो मेरे फादर ने कभी मुझे रोका नहीं।
हम्म।
नॉर्मली अगर आप देखेंगे कि बहुत सारी जगह देखते हैं कि लोग कहते हैं, फैमिलीज़ में कहते हैं नहीं पढ़ लो, इतने मार्क्स आने चाहिए, उतने मार्क्स आने चाहिए।
हम्म।
लेकिन जब मेरी खेलने की बात आती है ना, चाहे कोई भी गेम हो, तो मेरे फादर ने कभी मुझे रोका नहीं।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमेशा खेलने के, ये खेलना जा बिल्कुल खेल। ये था कि मैं थोड़ा सा खुरापाती था, हमेशा है ना दिमाग खुरापाती की तरफ ज़्यादा रहता, शरारतों की तरफ ज़्यादा रहता था, खेलने कूदने में ज़्यादा ध्यान रहता था।
हम्म। हम्म। हम्म।
कभी एक महीना फुटबॉल खेला, दो महीने बैडमिंटन खेला, कभी स्विमिंग पूल में छलांग मार गया, तो कुछ ना कुछ करता रहता था।
हम्म।
फिर एक टाइम ऐसा आया कि जब मेरे फादर ने बोला देख अगर तेरे को खेलना है ना तो मैं तेरे को कभी रोकूंगा नहीं, बट कोई भी ना एक खेल चूज़ कर ले जो तेरा दिल हो।
हम्म। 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 हम्म।
अगर तेरे को दिल करता है तूने फुटबॉल खेलना है तो फुटबॉल खेल, और दिल खेल के खेल, मैं कभी भी तेरे को रोकूंगा नहीं।
हम्म। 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 हम्म।
तूने कोई भी गेम करना है एक एक पिक गेम पिक कर और फिर दबा के खेल, और मैं तेरे को पूरा सपोर्ट करूँगा।
हम्म। हम्म।
फिर मुझे भी थोड़ा सा रियलाइज़ हुआ, आई थिंक ये फोर्थ या फिफ्थ की बात है कि यार ये गेम तो पकड़ना पड़ेगा।
हम्म। फोर्थ की बात है जब आपने जवाहर अकादमी ज्वाइन की थी शायद मेरे हिसाब से।
तो मैंने फोर्थ या फिफ्थ की ऐसी बात है, तो मैंने फिर मैंने कहा पिताजी को बोला कि चलो मैं क्रिकेट खेलता हूँ।
हाँ। हम्म।
तो पापा ने जो भी बेस्ट हो सकता था मुझे एक हमारे हिसार में एक था राइजिंग सन क्लब था, शालू भैया थे, उन्होंने मुझे क्रिकेट खेलना सिखाया।
हम्म। हम्म।
वहाँ से मेरा स्टार्ट हुआ धीरे धीरे करके। फिर जब दो तीन साल वहाँ पे कर ले तो उन्होंने भैया ने मेरे फादर को बोला कि ये अच्छा खेलता है लेकिन आप इसको हिसार हिसार से बाहर लेके जाना पड़ेगा, क्योंकि हिसार में इतनी वैसी फैसिलिटीज़ नहीं है कि आप प्रोफेशनल स्पोर्ट्समैन बन पाओ या प्रोफेशनल क्रिकेटर बन पाओ।
हम्म। हम्म।
तब मेरे फादर ने पता किया सब जगह कहाँ पे बेस्ट हो सकता है, तो फिर एक फरीदाबाद में नाहर सिंह स्टेडियम में एक क्रिकेट हॉस्टल था जो हरियाणा गवर्नमेंट का रन के द्वारा रन किया जाता था डीवी स्कूल के साथ।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो दोनों का टाई अप था, तो पच्चीस बच्चों को रखते थे जहाँ पे फ्री एजुकेशन और फ्री क्रिकेट आपको सारे के सारे खेलने फैसिलिटीज़ मिलती थी और उसी हॉस्टल में रहते थे।
हम्म। हम्म।
तो वहाँ पे हमारे जो कोच थे राजकुमार शर्मा जी, उन्होंने मुझे सारा जो क्रिकेट की बारीकियाँ होती हैं जो भी क्रिकेट में बना, तो उनका और शालू भैया जो थे उनका बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है।
हम्म। हम्म। मैं कहीं पढ़ रहा था आपका एक बयान, आपने इंटरव्यू में कहा था कि अगर मैंने सोचा था कि अगर दसवीं तक मैं कामयाब नहीं होता हूँ तो क्रिकेट छोड़ दूंगा।
<laughs> नहीं, वो मेरे फादर का था। अगर आप देखते हैं कि जब मैं सेवन्थ में हॉस्टल में गया था और मेरे फादर ने बोला था कि मेरी पूरी फैमिली अगेंस्ट हो गई थी मेरे फादर की कि आप, क्योंकि उससे पहले कोई ऐसा नहीं था कि स्पोर्ट्स की वजह से हॉस्टल में गया था।
हाँ। हम्म। हम्म।
सब लोग मेरे मतलब जितने भी लोग थे सब के सब पढ़ाई की वजह से हॉस्टल में गए थे, तो स्पोर्ट्स की वजह से कोई भी नहीं गया था।
हम्म। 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 हम्म।
तो जब मेरे फादर को बहुत लोगों ने समझाया कि क्या कर रहे हो, ज़िंदगी ख़राब हो जाएगी, कहीं का भी नहीं रहेगा, क्योंकि स्पोर्ट्स में इतना कुछ था नहीं।
हम्म।
अगर स्पोर्ट्स में आप कंट्री के लिए नहीं खेले, उस टाइम कोई आईपीएल के बारे में थोड़ा ना सोचता था, आईपीएल थी भी नहीं कहीं पे।
हम्म, उस वक्त हम्म हम्म हम्म।
तो हर कोई ये सोचता था कि अगर आप क्रिकेट में अगर इंडियन टीम में नहीं पहुंच पाया, जो कि बहुत बहुत मुश्किल काम होता है, तो क्या करेगा, जॉब्स है नहीं, तो करेगा क्या।
हम्म। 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 हम्म।
तो सब फादर के अगेंस्ट थे कि क्या करना है। तो मेरे फादर ने बोला था कि देख सेवन्थ में जा रहा है, टेंथ तक का तेरे को मौका दे रहा हूँ।
हम्म। तीन साल है।
तीन साल है खूब दिला के मेहनत कर तू कुछ करके दिखा देगा मुझे तो मैं आगे भी तेरे को सपोर्ट करता रहूँगा।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
नहीं तो फिर टेंथ के बाद तेरे को वापस घर आना पड़ेगा और फिर जो पढ़ाई में काम कर सकता है वो करना पड़ेगा।
हम्म। हम्म।
तेरे को तीन साल की मोहलत बहुत बड़ी बात होती है। तीन साल दिल खोल के खेल।
हम्म। हम्म।
दस नंबर कम भी आ जाएंगे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म। हम्म।
लेकिन अब ये है कि खेलने में कोई कमी नहीं रहनी चाहिए।
हम्म।
तो वो बात मेरे दिमाग में बैठ गई थी और मुझे था कि टेंथ तक मुझे कुछ ना कुछ ऐसा अचीव करके दिखाना कि जिससे मेरे फादर मुझे और सपोर्ट कर सकें।
हम्म। हम्म। तो कैसे, क्या सबसे पहला मौका कौन सा मिला जब लगा कि हाँ भाई अब कुछ हो सकता है?
आई थिंक एक स्कूली अंडर फिफ्टीन की इंडिया के स्क्वाड में सेलेक्ट हुआ था मैं अंडर फिफ्टीन के, जो इंग्लैंड टूर गया था।
हम्म।
वहाँ पे मैं गया तो वहाँ जाके फिर मेरे फादर को भी थोड़ा सा लगा कि नहीं शायद वाकई इस लड़के में दम है। और जब कोचेज़ ने बोलना शुरू किया, जो फीडबैक मिलता था उनको ये मिलता था कि ये लड़का कुछ कर सकता है।
हम्म। ये कौन से साल की बात होगी?
आई थिंक साल तो मुझे याद करना बहुत मुश्किल काम है, साल तो याद नहीं, बट ये था कि मैं अंडर फिफ्टीन था और एक उस टाइम में एक स्कूली टीम सेलेक्ट होती थी पूरे भारत से, अंडर फिफ्टीन की टीम सेलेक्ट हुई थी और फिर हम इंग्लैंड गए थे।
हम्म। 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 बिल्कुल, देखिए कामयाबी उसी वक्त नजर आ गई थी। उसके बाद में आप अंडर 19 विश्व कप में भी गए थे दो हज़ार दो में, पार्थिव पटेल कैप्टन थे आपके।
हाँ जी।
तो देखिए आप भी विकेट कीपर थे, पार्थिव पटेल भी विकेट कीपर थे, आप, लेकिन आपको एक बल्लेबाज के तौर पर चुना गया था क्योंकि देख चुके थे सेलेक्टर्स की बल्लेबाज के तौर पर आप उस वक्त बहुत बढ़िया कर रहे थे घरेलू घरेलू क्रिकेट में। तो जब अंडर 19 विश्व कप में आप गए 2002 में, अगर मैं गलत नहीं हूं तो शायद उस टूर्नामेंट में आपने सबसे ज़्यादा रन भी बनाए थे टीम इंडिया की तरफ से, सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ी थे आप, और फाइनल भी, भी टीम इंडिया पहुंची थी, हालांकि सेमीफाइनल में, हालांकि जीत नहीं पाई थी, सपना टूट गया था, लेकिन बहुत अच्छे रन बनाए थे आपने, बहुत कमाल की बल्लेबाजी की थी।
बिल्कुल। सेमीफाइनल।
उसके बाद आपको लगा कि क्योंकि पार्थिव भी विकेट कीपर हैं, आप भी विकेट कीपर थे, कहीं कुछ मिस हो रहा है विकेट कीपर के तौर पर, क्योंकि आप, आपकी पहचान वही थी?
देखिए, आप जब से मैंने क्रिकेट खेलना शुरू किया था तब से विकेट कीपिंग करते हुए आ रहा था।
हम्म।
ऐसा नहीं कि कोई नई चीज़ थी। तो एक विकेट कीपिंग जो कर रहा होता है ना तो आपको बैटिंग बहुत मदद मिलती है, क्योंकि आप बहुत अच्छे तरीके से गेम को रीड कर पाते हैं।
हम्म। हम्म।
आप देख रहे होते हैं इस पिच पे कैसी बॉल आ रही है, क्या क्या फील्ड प्लेसमेंट है, आप हमेशा ना इन्वॉल्व रहते हैं।
हम्म। हम्म।
बट पार्थिव मेरे से पहले अंडर सेवनटीन इंडिया के कैप्टन थे और वो आई थिंक कोई एशिया कप था या कहीं जीत के आए थे, तो ऑब्वियसली सबको पता था कि पार्थिव अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप में इंडियन टीम में कैप्टन होने वाले हैं और वो खुद भी विकेट कीपर हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो उससे पहले जितनी भी मैं क्रिकेट खेल रहा था मैं लगातार विकेट कीपिंग कर रहा था।
हम्म।
बट जब मैं वहाँ पे पहुँचा तो मुझे पता था कि जो मेरा रोल इस टीम के अंदर रहने वाला है वो एज ए बैटर रहने वाला है, तो मुझे बल्लेबाजी में ही वो काम करके दिखाना पड़ेगा।
हम्म। हम्म।
पहले हम ऑस्ट्रेलिया गए, ऑस्ट्रेलिया के अंदर हम लोग तीन प्रैक्टिस मैचेस थे, हमें थोड़ा था कि यूज टू हो जाएंगे कंडीशंस के।
हम्म। हम्म।
वहाँ पे भी मैं बैटिंग कर रहा था, इतने अच्छे रन नहीं बने।
हम्म।
तो वहाँ पे धीरे धीरे करके मैंने नेट्स में खाली खड़े होने की आदत कभी रही नहीं है ज़िंदगी में। पहले कीपिंग करते रहते थे, अब आपको पता है कीपिंग करनी नहीं है तो आप बॉल पकड़ के गेंदबाजी करना शुरू कर देते हो, लंबा वैसे ही था।
हम्म। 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 हम्म।
तो मैंने जब वो गेंदबाजी कर रहा था तो हमारे जो कोच थे बलविंदर संधू, उन्होंने बोला यार ठीक ठाक बॉलिंग करता है, इसको न्यूजीलैंड में जाके कंडीशंस भी थोड़े काम की मिलेंगी तो इसको इस्तेमाल किया जा सकता है।
हम्म। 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 हम्म।
तो वहाँ पे थोड़ा उस वर्ल्ड कप के अंदर मैंने गेंदबाजी भी करी और जहाँ तक मुझे याद है सात या आठ विकेट भी थी मेरी।
हम्म।
हाशिम आमला को आउट किया था मैंने ज़ीरो पे।
हम्म।
तो वहाँ पे थोड़ा सा वो एक डेढ़ साल का फ़ेज़ ऐसा आया था जब मैं गेंदबाजी भी कर रहा था विकेट कीपिंग छोड़ के।
हम्म।
लेकिन हमेशा से प्राइमरी जो मेरा गोल था वो हमेशा बल्लेबाज था कि बल्लेबाजी जितने रन बना दोगे उतना बेटर रहेगा।
हम्म।
तो जो सोच थी हमेशा वो बल्लेबाज के तौर पे थी।
आपने बड़ी बड़ी बात कही कि हाशिम आमला को आउट किया और हाशिम आमला ने विश्व क्रिकेट में कितना नाम कमाया है, बहुत बड़ी बात है। उस वक्त आपके साथ अंडर 19 खेल रहे थे, ज़ाहिर तौर पर बहुत बड़ा अचीवमेंट है। जब आप गेंदबाजी कर रहे थे विकेट कीपिंग को छोड़ के, आपको लगा नहीं एक वक्त में कि थोड़ा सा ट्रैक बदल लिया जाए, बल्लेबाज के तौर पर गेंदबाजी भी कर ली जाए विकेट कीपिंग को छोड़ के, क्योंकि विकेट कीपर के तौर पर तो मौका मिलने वाला था नहीं।
देखिए मुझे मुझे याद है कि एक ही साल के बाद मुझे साफ नज़र आ गया था कि गेंदबाज के तौर पे मेरा कोई रोल नहीं है <laughs> और मैं आगे नहीं बढ़ पाऊँगा, कोई फ़ायदा नहीं है इसका, बिना बातें मैं अपना शरीर तोड़ रहा हूँ तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है।
रोल नहीं है।
हाँ, लेकिन यह है कि विकेट कीपर के तौर पे मेरे पास ऑप्शंस थी कि आप विकेट कीपिंग करता हूँ, बल्लेबाजी करता हूँ, तो आप जब आप उस जगह पे होते हैं ना, आप ये नहीं सोचते कि यार वो मेरी जगह खेल जाएगा या मैं मुझे उसका नंबर, आप ये सोचते हैं कि यार ये काम मैं बहुत बड़े तरीके से करता हूँ और इसी काम को मुझे कंटिन्यू करूँगा ना तो हो सकता है मैं भारत के लिए खेल जाऊँ।
हाँ। हम्म। हम्म। हाँ। हम्म।
क्योंकि जब भी मैं क्रिकेट खेलता था हमेशा मेरा रोल यही था, गोल यही था कि मुझे इंडियन टीम के लिए खेलना है।
हम्म।
कभी भी गोल ये नहीं था कि मुझे डोमेस्टिक क्रिकेट में इतना अच्छा करना है। हाँ, डोमेस्टिक क्रिकेट में अच्छा करूँगा तो इंडियन टीम में जाऊँगा, लेकिन मेरा कभी भी सोच जो थी ना, सोच कभी भी ये नहीं थी कि मुझे सिर्फ डोमेस्टिक ही सीमित रहना है।
बिल्कुल। हम्म।
हमेशा से गोल यही था कि भारतीय टीम में पहुँचना है और वहाँ पे अच्छा प्रदर्शन करना है, भारत को मैचेस जिताने हैं।
हम्म। हम्म। अ, एक मैं पढ़ रहा था आपके बारे में कि जब हरियाणा से खेलते थे, अजय रात्रा आपकी टीम में थे, तो आपने इस वजह से सोचते हुए कि भाई साहब मुझे तो मौका मिलेगा नहीं क्योंकि वो भी विकेट कीपर बल्लेबाज थे, तो आपने हरियाणा छोड़ के हिमाचल चले गए थे, वो क्या किस्सा है?
बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, क्योंकि अगर आप देखें कि मैं जब अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप खेल के भी आ रहा था, मैं जब लगातार अंडर नाइनटीन में बहुत अच्छा कर रहा था भारतीय टीम के लिए, तो हर बार वो बातचीत होती, जो भी कोचेज़ मिलते थे या जो मुझे मिलते थे लोग, वो हमेशा ये बातचीत कर रहे थे कि यार तेरे को डोमेस्टिक क्रिकेट खेलना बहुत ज़रूरी है, अगर तेरे को नेक्स्ट स्टेप लेना है तो वो हमेशा डोमेस्टिक क्रिकेट में रणजी ट्रॉफी में पहुंचना है, तेरे को लिस्ट क्रिकेट खेलनी है, उसके लिए तेरी वो शुरुआत होनी बहुत ज़रूरी है करियर की।
हम्म। हम्म।
और हरियाणा में हमेशा सपोर्ट किया, मतलब ऐसा नहीं था कि सपोर्ट नहीं था, लेकिन वो जगह नहीं बन रही थी।
हम्म। हम्म।
अगर आप देखते हैं कि अजय भैया मेरे सीनियर थे, मेरे से पहले से वो रणजी ट्रॉफी खेल रहे थे, मेरे से पहले अंडर नाइनटीन इंडिया के कैप्टन भी रह चुके थे, तो काफ़ी सीनियर थे मेरे।
हम्म। हम्म।
और जब वो भी, उनका भी रोल सिमिलर है और मेरा भी रोल सिमिलर है, तो मुझे इतने ज़्यादा मौके नहीं मिल रहे थे।
हम्म। हम्म।
और जब शुरुआत में मुझे तीन मौके मिले जब रणजी ट्रॉफी के अंदर, मैं तीनों का फ़ायदा इतना अच्छी तरीके से उठा नहीं पाया।
हम्म।
तीनों मैचों में मेरा बल्ला नहीं चला। जब तीन मैच में बल्ला नहीं चलता तो ऑब्वियसली आप ड्रॉप हो जाते हैं। तो जब ड्रॉप हुआ ना तो मुझे वो रास्ता वापस नहीं दिख रहा था मैं किस तरीके से डोमेस्टिक क्रिकेट में अच्छा कर पाऊँ और आगे स्टेप ले पाऊँ।
हम्म। हम्म।
तो फिर मेरे पास अपॉर्चुनिटी आई कि जब हिमाचल की अपॉर्चुनिटी आई कि वहाँ पे खेलने का मौका मिल सकता है, विकेट कीपिंग भी करने को मिलेगी, तो फिर मेरे को लगा कि मेरे कैरियर के लिए बहुत अच्छी एक जगह हो सकती है जहाँ पे मैं अपने एक रीस्टार्ट कर सकूँ कैरियर को और अच्छा प्रदर्शन करके फिर से दोबारा नाम बना सकूँ।
करीब चार पाँच साल आप हिमाचल से शायद खेले।
बिल्कुल, और आई थिंक वो चार पाँच साल मैंने अपनी क्रिकेट को बहुत इन्जॉय किया, खुल के खेला, और जो जो मैं जिस तरीके से मैं अपने उस टाइम को देखता हूँ मुझे लगता है कि बहुत सुनहरा पल था और बहुत बड़े तरीके से मैंने क्रिकेट खेली।
हम्म। हम्म। एयर इंडिया के लिए भी आप खेले हैं कई सालों तक एयर इंडिया के लिए खेले हैं। महेंद्र सिंह धोनी आपकी टीम में रहे बहुत बड़े बड़े दिग्गज आज की जो क्रिकेट के नाम है वो आपके साथ खेले हैं। एक मैच की कहानी मैं पढ़ रहा था और आपसे जो सुनना चाहूँगा बड़ा दिलचस्प कहानी है कि महेंद्र सिंह धोनी और आप आमने सामने बल्लेबाजी कर रहे थे। उस मैच में आपने बहुत महेंद्र सिंह धोनी से ज़्यादा रन बनाए थे और मैंने मैन ऑफ द मैच भी आप थे।
नहीं man of the match Mahendra Singh Dhoni थे।
अच्छा मैन ऑफ द मैच वो थे लेकिन आपने रन अच्छे बनाए थे टीम को जिताया था। वो मैच की क्या कहानी है?
आई थिंक जब BCCI ने एक साल है ना एक कॉर्पोरेट का अनाउंस किया था। BCCI ने ही उसको ऑर्गेनाइज किया था।
हम्म।
और एयर इंडिया के पास जैसे आपने बिल्कुल सही कहा कि एयर इंडिया के पास ना बहुत सारे बड़े बड़े खिलाड़ी थे।
हम्म।
यूवी पा थे भज्जू पा थे रैना खेल रहा था रॉबिन उथप्पा थे
हम्म। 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 हम्म।
धोनी थे
हम्म।
आरपी सिंह थे तो बहुत सारे प्लेयर्स थे तो इस वजह से हमें दो टीम एंट्री हुई थी हमारी एयर इंडिया रेड और एयर इंडिया ब्लू।
हम्म। हम्म।
तो जो हमारा जो सेंटर था वो एयर इंडिया ब्लू का चंडीगढ़ में मैचेस खेल रहे थे।
हम्म।
और मेरी टीम हमारी टीम में कैप्टन थे बजूबा कैप्टन थे धोनी पे थे उस टीम के अंदर आरपी थे।
हम्म।
बहुत ज़बरदस्त टीम थी वहाँ पे कैब भाई थे।
हम्म।
तो दूसरी टीम में यूवी पा थे।
हम्म।
तो वो मुझे याद है जब चंडीगढ़ में हमारा सेंटर था वहाँ मैचेस खेल रहे थे तो फ़र्स्ट मैच में ही आ, मेरी और ms dhoni की बहुत बड़ी साझेदारी हुई थी।
हम्म।
आ, और दोनों ने सेंचुरी बनाई थी।
हम्म।
तो वहाँ पे उनसे बैटिंग करते हुए बहुत कुछ सीखने को मिला था कि किस तरीके से एक ऐसा दिग्गज खिलाड़ी जो मतलब इतने बड़े मुकाम पे पहुँच गया है और किस तरीके से हर जगह हर गली में हर शहर में उनकी उन्हीं नाम उन्हीं के नाम का बोलबाला चल रहा है। तो जब वो मेरे साथ खेले और दस पंद्रह दस एक दिन हमने जब इकट्ठे टाइम स्पेंड किया था एक ही ड्रेसिंग रूम में तो मैंने बातचीत ही बहुत करी थी उनसे किस तरीके से आप अपने कैरियर को देखते हैं और किस तरीके से मतलब आपका प्लानिंग क्या रहती है मैचेस में।
हम्म।
तो वो एक बड़ी अच्छी बात करते थे। तो मैं उनको मैचेस में फॉलो कर रहा था कि मतलब है ना ज़्यादा ऐसा नहीं कि हमारे टाइम साथ में ही थे तो प्रैक्टिस में बहुत ज़्यादा कुछ अलग काम कर रहे हैं। लेकिन जब भी मैं उनको ड्रेसिंग रूम में देखता था ना तो वो हमेशा कुछ ना कुछ ना गेम को रीड कर रहे होते थे।
हम्म।
ऐसा नहीं है कि मतलब इधर गप्पे मारी उधर गप्पे मारी तो हमेशा जब वो मैच चल रहा है तो हमेशा वो गेम को रीड कर रहे होते हैं गेम में चल क्या रहा है।
हम्म।
और इसी वजह से देखते हैं ना जब वो ट्रांजिशन आया जब ms dhoni को लोगों ने देखा था एक मारते हुए ऐसे बल्लेबाज जो पहली गेंद पे छक्का मारता था फिर उन्हें अपना किस तरीके से गेम चेंज कर लिया पाँच छः नंबर पर आते थे गेम को डीप लेके आते थे और वहाँ से ही मैचेस जिताते थे।
हम्म।
तो ट्रांजिशन ऐसे ही नहीं हुआ लगातार गेम को रीड करके कि इस सिचुएशन में मैं कैसे मैच जिता सकता हूँ अगर मेरी उस नंबर पर बल्लेबाजी आई तो मैं कैसे मैच जिता सकता हूँ दूसरी टीम में गेंदबाज क्या कर रहे हैं क्या उनकी स्ट्रेंथ है कहाँ पे वो गेंदबाजी उनको कर सकते हैं। तो इस तरीके से वो हमेशा ना लगातार गेम को रीड कर रहे होते थे।
हम्म।
और वही एक अच्छी बात भी होती है जो प्लेयर्स होते हैं वो लंबे टाइम तक जब वो मैचेस जिताते हैं अपनी टीम को ना वो लगातार आपकी गेम के अंदर चेंजेस तो आते रहते हैं लेकिन वहाँ पे भी उसके बाद भी अगर आपने अपनी मैचेस टीम को मैचेस जिताने हैं तो उससे पता चलता है कि आपके अंदर कितनी काबिलियत है क्योंकि गेम चेंज करना आसान काम नहीं है लेकिन जिस आसानी से उन्होंने उन्होंने करके है।
धोनी को तो सबसे बड़ा गेम चेंजर माना जाता
और जितनी आसानी से उन्होंने अपना थोड़ा सा गेम चेंज करके मैचेस जिताए ना मैचेस उतने ही जिताए हैं। ऐसे नहीं मैचेस जिताने कम कर दिए उन्होंने मैचेस उतने ही जीते हैं, लेकिन जिस तरीके से थोड़ा सा उन्होंने अपना गेम चेंज किया, क्योंकि आप शुरू में देखते हैं उन्हें कैरियर में सौ बॉल में डेढ़ सौ रन बना देते थे, पचास बॉल में नब्बे रन बनाते थे, बहुत रफ्तार से खेलते थे।
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म। बहुत रफ्तार से खेलते थे। हम्म।
लेकिन आखिर में जो देखेंगे ना, वो गेम को डीप लेके जाते थे और वहाँ पे ही मैचेस जिताते थे।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। आ, उस वक्त क्योंकि काफ़ी वक्त पुरानी बात है जो हम आप बता रहे हैं कहानी, उस वक्त के धोनी में और अब के धोनी में क्या फ़र्क, जो बाद में धोनी बने, जब, क्योंकि आप तो बहुत शुरुआत की बात शायद 2008-9 के आसपास की बात होगी जो आप मैच की बात बता रहे हैं।
दो हज़ार आठ या नौ की है।
हाँ हाँ वही बात होगी। उसके बाद से धोनी में क्या बदला, क्योंकि वो तो शुरुआती दौर था महेंद्र सिंह धोनी का, बाद में तो बहुत लंबे वक्त तक वो खेले।
देखिए, आप जितने साल तक वो क्रिकेट खेल रहे हैं, आईपीएल कितनी हो चुकी हैं, लेकिन अभी तक वो बंदा अभी तक क्रीज पे मौजूद है और जिस तरीके से वो खेल रहे हैं, आप कोई भी कह नहीं सकता कि you know कि इतनी एज होगी आप रिटायर हो जाइए।
हम्म। हम्म। हम्म।
इस साल भी आप देख लीजिए सीएस के लिए कितना बढ़िया नीचे आके प्रदर्शन कर रहे थे, रोल थोड़ा सा लिमिटेड हो गया है, लेकिन वो उनकी बल्लेबाजी का अंदाज़ वैसा ही है।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। हम्म, वो वही है, वो वही है।
अभी भी लोग है ना, खौफ है उनका, जब वो ग्राउंड में उतरते हैं तो गेंदबाजों का भी खौफ है और मतलब उनको लगता है इनको गेंदबाजी करी जाए तो करी कहाँ जाए।
हम्म। हम्म।
और आप देखिए कि जब इतना लंबा कैरियर होता है ना, तो थोड़े से उतार चढ़ाव रहते ही रहते हैं और आपको गेम है ना थोड़ा बहुत चेंज करना पड़ता है, आपका रोल अलग हो जाता है।
हम्म। हम्म।
ऐसा नहीं कि आप वो उस साल पहले खेलते थे तो आप हर बॉल में मारे तो अब भी मार सकते हैं।
हम्म।
गेंदबाज भी बल्लेबाजों को पकड़ना शुरू करते हैं। लेकिन जो मुझे खास बात अगर आप ms dhoni की लगती है ना, वो जितने मैचेस तब जिताते थे ना, वो उतने मैचेस अब भी जिताते हैं।
हम्म।
और जो मैं पहले भी कह रहा था कि उनको है ना गेम रीड करने की जो सेंस है ना, वो बहुत कम प्लेयर्स के अंदर होती है। जिस बढ़िया तरीके से वो गेम को चलाते हैं ना, अगर मुझे ऐसा लगता है कि सी एस के की टीम से आप ms dhoni को हटा देंगे ना, तो टीम आधी हो जाएगी।
हम्म। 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 हम्म।
बेशक से वो उस टीम के अभी कैप्टन नहीं है, लेकिन असली लीडर वही हैं।
हम्म। हम्म।
उनको पता है कि वो किस तरीके से गेम चलाना है, चाहे वो फील्डिंग कर रहे हो, विकेट कीपिंग कर रहे होंगे ना, उनको गेंदबाजों को चलाना आता है, उनको फील्डर्स को चलाना आता है।
हम्म। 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 हम्म।
अब उनको पता है कि थोड़ा सा घुटने में प्रॉब्लम आ रही है, इतनी लंबी पारी नहीं खेल सकते, इतनी ज़्यादा गेंदें नहीं खेल सकते, तो उस तरीके से उन्होंने मेहनत भी करी। अगर दस गेंदें खेलनी है तो पहली गेंद पे मारना पड़ेगा, ऐसे नहीं कि आप चार गेंदें खेल पाएंगे और फिर मारेंगे इतनी देर में तो आपका रन रेट स्लो हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
उससे पहले आप दो साल पहले रोल देख लीजिए, शुरू में आगे समय लेते थे, फिर आखिरी में मारते थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
उससे पहले आप शुरुआत में देख लीजिए, पहली गेंद पे ही मारते थे। तो लगातार उन्होंने अपने गेम को चेंज है चेंज किया है।
बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म।
जिस तरीके से सिचुएशन है, जिस तरीके से वो टीम को जिता सकते हैं, उस तरीके से उन्होंने अपना खेल दिखाया है और मैचेस जिताए हैं।
हम्म। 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 देखिए धोनी तो कैसे भूल सकते हैं आपको, पहले आपके साथ खेले हैं, उसके बाद में आपने धोनी को हराया 2012 में।
मैंने धोनी को नहीं हराया, के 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 आर ने सी एस के को हराया।
<laughs> चलिए वो आपका मानना है, लेकिन आप अगर ना चलते तो शायद वो के के शायद ना जीत पाती, ये सब जानते हैं। क्या कभी, क्योंकि धोनी आपको जानते थे, आपके साथ खेले भी हैं इंडिया में, आईपीएल में भी आपको देखा है, क्या कैप्टन क्योंकि धोनी रहे थे, आपको कभी अप्रोच किया टीम इंडिया के लिए, कभी बातचीत इस तरीके की?
नहीं, I think मुझे कभी नहीं किया। I think की क्या बात है, मतलब बिल्कुल नहीं किया, क्योंकि आई थिंक कैप्टन कभी अप्रोच भी नहीं करता आपको।
हम्म। हम्म।
हमेशा ये काम सेलेक्टर्स का रहता है और सेलेक्टर्स करें उतना बेहतर रहता है।
हम्म। हम्म।
और ज़रूर आपका ये दिमाग में रहता है कि जो अगर आपकी भारतीय टीम में कैप्टन और नज़र रखते हैं कि कौन सा प्लेयर अच्छा कर रहा है डोमेस्टिक क्रिकेट में, कौन से खिलाड़ी में कितनी काबिलियत है।
हम्म। हम्म। हम्म।
क्योंकि जैसे अभी आपने सिलेक्शन की बात करी ना, ज़रूरी नहीं है कि जो रन बनाए वो उसका सिलेक्शन होना चाहिए।
हम्म।
सेलेक्टर्स जो होते हैं, सेलेक्टर्स ये भी देखते हैं कि उस खिलाड़ी में कितनी काबिलियत है और जब वो नेक्स्ट स्टेप लेगा, जब वो डोमेस्टिक क्रिकेट से भारतीय टीम में आएगा, तो क्या उसके अंदर वो हुनर है, क्या वो काबिलियत है, क्या वो इतना उसके अंदर डिटर्मिनेशन है कि वो इंडियन टीम के लिए भी जाके अच्छा करे और मैच जिता सके।
हम्म। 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 कभी इस बात को लेके होती है कि मुझे टीम इंडिया की एक बार जर्सी मिल जाती तो मजा आ जाता।
देखिए, जो भी खिलाड़ी होता है, मुझे ऐसा लगता है उसका जो ख्वाब होता है ना, ख्वाब यही होता है कि भारतीय टीम में जाना है। कभी भी जब आप वो पहली बार कभी बैट उठाते हैं, बॉल उठाते हैं, तो हमेशा आपका जो ख्वाब होता है ना, वो यही होता है कि भारतीय टीम में जाना है।
हम्म। हम्म।
तो जब मैं रिटायर भी हुआ तो अगर मेरे से कोई पूछे, मेरे को ज़्यादा रिग्रेट नहीं है बिल्कुल भी कि यार ये नहीं हुआ, वो नहीं हुआ। हाँ, ज़रूर थोड़ा सा ये बैक ऑफ द माइंड रहता है, यार देश के लिए खेलता ना, अगर दे, देश के लिए वर्ल्ड कप में जाता तो उससे बेटर कुछ नहीं हो सकता था।
हम्म।
क्यों लेकिन बट ऐसा नहीं है कि मुझे ये भी रियलाइज़ होता है कि अगर मेरे को वहाँ पे जाना था तो मुझे उसके लिए और ज़्यादा रन बनाने थे। जब आप वो चीज़ को रियलाइज़ कर लेते हैं ना, फिर आपको रिग्रेट नहीं रहता।
हम्म।
लेकिन अगर मुझे लगता है कि आप ड्रीम की बात करते हैं तो डेफिनेटली हर क्रिकेटर, हर वो बच्चा जो किसी भी एकेडमी में जाता है, कहीं भी खेलता है, उसका ड्रीम यही रहता है वो कि इंडियन टीम की जर्सी।
हम्म। हम्म। क्योंकि आज के वक्त में आप तो आईपीएल के फाइनल के मैन ऑफ द मैच रहे हैं। आज के वक्त में तो कोई खिलाड़ी एक सीजन कुछ अच्छा कर दे, एक दो मैच में अच्छा कर दे, वो टीम इंडिया तक पहुंच जाता है। कई खिलाड़ी ऐसे हैं, ना, नाम नहीं लेना चाहूँगा। आपने तो पूरे सीजन उस साल अच्छा किया था और फाइनल में सबसे बड़ी बात है फाइनल जिताया था। तो क्या फाइनल के बाद मैं ये पर्सनली पूछना चाहता हूँ, क्योंकि गौतम Gambhir उस वक्त टीम इंडिया में थे, महेंद्र सिंह धोनी टीम इंडिया के कैप्टन थे, कई खिलाड़ी उस वक्त टीम इंडिया में थे जो आईपीएल खेल भी रहे थे। तो वो सबसे बड़ा सवाल है कि क्या कुछ ऐसा हिंट मिला, कोई संकेत मिले कि जाना है, बुलाया, बुलावा गया, कुछ इस तरीके की चीजें?
देखिए, मुझे ऐसा लगता है कि जब 2012 जब KK पहली बार जीती थी और फाइनल में मैंने रन बनाए थे और हम टूर्नामेंट जीते थे, तो मुझे पता था कि अब यार नाम बन गया है।
हम्म। हाँ।
अब है ना, हर कोई लोग जानते हैं कि you know कि manvinder bisla कौन है, इसमें वो काबिलियत है कि बड़े बड़े प्लेटफॉर्म पे आके अच्छा प्रदर्शन कर सकता है।
हाँ। हम्म। बड़े मैच जिता सकता है। हम्म।
तो मैंने मुझे ये पता था कि मेरा डोमेस्टिक सीज़न बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है और मैं गोवा के लिए उस साल खेल रहा था, तो मुझे ये पता था कि वो सीज़न मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है।
हम्म। हम्म।
अगर मैंने इस सीज़न में रन बना दिए तो हो सकता है मुझे इंडियन टीम में सेलेक्ट हो जाऊँ।
हम्म।
लेकिन मुझे लगता है वो उसी चीज़ का ना कहीं ना कहीं मैं दबाव ले गया और मेरा प्रदर्शन उतना अच्छा नहीं रहा जितना अच्छा रहना चाहिए था, जितनी अच्छी मेरे अंदर काबिलियत थी।
हम्म। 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 हम्म।
अगर उस सीज़न में मैं ज़्यादा रन बनाता तो हो सकता था चीज़ें चेंज होती। लेकिन फिर बात वही आती है कि you know हो सकता, अगर आपको करना पड़ता है, अगर आपको भारतीय टीम में जाना है तो आपको कुछ ना कुछ स्पेशल करना पड़ेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
कोई अगर 500 रन बना रहा है तो आपको 700 रन बनाने पड़ेंगे।
हम्म, बिल्कुल।
अगर आपको अपना नाम बनाना है या भारतीय टीम में जाना है, क्योंकि भारतीय टीम की जो कैप है ना वो इतनी आसानी से मिलती नहीं है, उसके लिए आपको कुछ तो अलग प्रदर्शन करना पड़ता है और वो कुछ अलग प्रदर्शन मुझे लगता है आईपीएल फाइनल के बाद मैंने नहीं किया।
हम्म। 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 हम्म, वो नहीं किया। चलिए कोई नहीं। आ, एक आ, अब बात आईपीएल पे आ जाते हैं।
डोमेस्टिक क्रिकेट में आप अच्छा कर रहे थे, आपको आईपीएल में मौका भी मिला। सबसे पहले आप डेक्कन चार्जर्स में गए थे अगर मैं गलत नहीं हूँ तो?
डेक्कन चार्जर्स।
अच्छा, नहीं डोमेस्टिक क्रिकेट में।
अगर आप डेक्कन चार्जर्स में देख, डोमेस्टिक क्रिकेट में नहीं, मैं इंजर्ड था उस सीज़न, मेरी घुटने की सर्जरी हुई थी, एसीएल की सर्जरी हुई थी, लेकिन उससे पहले मैं काफ़ी अच्छा कर रहा था हिमाचल के लिए।
ओके। हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो वहाँ से नाम था, wicket keepers, domestic wicket keepers की हर टीम को ज़रूरत थी, तो वहाँ से मेरा डेक्कन चार्जर्स में सेलेक्ट हुआ था।
हम्म।
बट अनफॉर्चुनेटली खेलने को इतना मिला नहीं, तो मेरा उस सीज़न एक तरीके से ख़राब ही चले गया।
विकेट कीपर के तौर पर गिलक्रिस्ट थे तो शायद <laughs> वहाँ मौका मिलता भी नहीं <laughs> क्योंकि गिलक्रिस्ट क्योंकि ओपनर भी थे।
और गिलक्रिस्ट को आप जब आप विकेट कीपर की बात करते हैं ना, उस टाइम एक रोल मॉडल थे।
हाँ।
हर कोई, अगर आप विकेट कीपर की बात करते हैं, हर कोई गिलक्रिस्ट को देखता था और कहता था कि यार अगर थोड़ा सा भी उनकी तरह काबिलियत आ जाए ना तो बात ही अलग है।
बिल्कुल बिल्कुल। और उस दौर में तो बड़ा नाम था, उस दौर में तो गिलक्रिस्ट का बड़ा नाम था। आ, लेकिन देखिए बहुत सब बहुत कम लोग जानते होंगे, आ, मतलब तीन बार के चैंपियन हैं जो मानविंदर सर हमारे साथ बैठे, तीन बार के, एक बार डेक्कन चार्जर, दो बार के के आर, तीन बार के चैंपियन।
बिल्कुल बिल्कुल।
के के आर पर बाद में आऊँगा क्योंकि के के आर के साथ तो आपकी बहुत सारी यादें जुड़ी हुई हैं। आप आईपीएल में किस किस टीम के साथ, एक तो डेक्कन चार्जर्स के साथ जुड़े हैं।
डेक्कन चार्ज के बाद अगले साल जो आप BCCI कॉर्पोरेट कप की बात कर रहे थे, उस साल जब मेरी वो धोनी और मेरी साझेदारी हुई थी तो यूवीपा एयर इंडिया रेड के कैप्टन थे।
हम्म। हम्म।
तो फिर मेरे को यूवीपा का फ़ोन आया था एक डेढ़ महीने के बाद जब वो कॉर्पोरेट कप ख़त्म हुआ।
हम्म। हम्म।
पंजाब को ज़रूरत थी विकेट कीपर बल्लेबाज की, तो उन्होंने मुझे बोला था कि खेलना चाहेगा?
हम्म। हम्म।
मैंने कहा भाई ये कैसी बातें कर रहे हो आप, मुझे बोलोगे यहाँ से चंडीगढ़ भाग के आना है तो मैं वो भी कोशिश कर लूँगा, लेकिन ये आप मुझे अपॉर्चुनिटी दे रहे हो, बहुत बड़ी बात है।
बिल्कुल। हाँ।
तो लेकिन उन्होंने मुझे एक ही चीज़ बोली थी और मुझे अभी तक याद है कि देख मैं तेरा नाम रिकमेंड कर रहा हूँ, मेरा नाम का मान रखियो और अगले तेरे पास दो तीन महीने हैं, इतनी मेहनत कर, इतनी मेहनत कर कि वहाँ जाके तेरे को भी लगे कि तू अच्छा कर सकता है।
हम्म। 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 हम्म।
तो मुझे दिमाग में ना जब वो बात बैठ गई थी कि यार मुझे जब इतना बड़ा प्लेयर, इतना बड़ा बंदा आके मुझे कह रहा है कि आ, कि तू ये काम कर सकता है तो क्यों नहीं किया जाए।
हम्म। हम्म।
तो मुझे याद है कि जब यूवी पा की जो बातें थी और जब उन्होंने मेरे को कहा था कि मैं यहाँ पे तेरे को खेलने का मौका मिल सकता है और तू अपनी तैयारी पूरी करे, तो मैंने दो तीन महीने बहुत दबा के तैयारी करी थी, बहुत दबा के तैयारी करी थी। और फिर मेरे को जो मेरा फर्स्ट आईपीएल मैच खेलने का ही मौका मिला था, तो पंजाब की तरफ खेलने का मौका मिला था।
आप आरसीबी में भी रहे हैं?
आखिरी में KKR के बाद।
के के आर के बाद आरसीबी में, उस टाइम virat kohli शायद कैप्टन थे ना?
बिल्कुल थे।
virat kohli की कैप्टनसी को आप किस तरीके से देखते हैं, क्योंकि आईपीएल में आप रहे हैं, कैसा देखते हैं, मतलब क्या सा रणनीति बनाते थे, क्या उनका माहौल रहता था?
देखिए कैप्टन उतना ही अच्छा होता है जितनी अच्छी पूरी टीम होती है।
हम्म।
अगर वही अगर आरसीबी की टीम जीती होती तो कहते virat kohli से कैप्टन कोई बड़ा कैप्टन नहीं है।
हम्म।
और कैप्टन एक ही खिलाड़ी तो है, बाकी दस खिलाड़ी भी तो हैं।
हम्म। हम्म।
हाँ ज़रूर होता है कि कई आप देखेंगे कैप्टन देखेंगे बहुत स्ट्रीट स्मार्ट होते हैं, जो उनको पता होता है कि किस टाइम पे क्या करना होता है और वो टीम को जीत जाते हैं।
हम्म।
आप Rohit शर्मा को देख लीजिए आईपीएल में कितनी ज़बरदस्त इस टीम को लीड किया है मुंबई को।
हम्म। हम्म।
वहीं मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं आरसीबी की अगर आप देखेंगे ना, उसमें कहीं भी आप कसूर है ना virat kohli का नहीं निकाल सकते।
हम्म।
वो अभी तक कभी है ना टीम पूरी बनी नहीं पाई है।
हम्म।
अगर आप देखते हैं किसी साल वो गेंदबाजी बहुत अच्छी मिलती है तो बल्लेबाजी कम हो जाती है, बल्लेबाजी आपको बहुत अच्छी मिलती है तो गेंदबाजी आपको थोड़ी सी कमज़ोर दिखती है।
हम्म। हम्म।
तो कभी तक वो टीम है ना आपको ना कंप्लीट दिखी नहीं है, उसमें खाली कैप्टन का दोष नहीं निकाल सकते आप।
हम्म। हम्म। हम्म।
बहुत सारे आपके जिस तरीके से आप वो टीम का चयन करते हैं, कई बार आप ऑक्शन टेबल पे इतना अच्छा नहीं कर पाते हैं, तो कॉम्बिनेशन अब तक दिखा ही नहीं है।
हम्म।
कैप्टन सब कितने सारे बदल चुके हैं, ऐसे थोड़ी ना कि एक ही कैप्टन रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन विराट कोहली जब मैं उनके साथ खेला तो बहुत ही कॉन्फिडेंट है अपनी एबिलिटी के अंदर, चाहे वो कैप्टनसी की बात करें चाहे वो बैटिंग की बात करें।
हम्म।
मुझे नहीं लगता कि उनकी वजह से अभी तक आरसीबी नहीं जीती है, वो हर वो काम करते हैं जिस वजह से वो आरसीबी एक चैंपियन बन सके।
हम्म।
बैटिंग की बात कर लें, जब वो लीड भी कर रहे थे इस टीम को, बहुत ज़बरदस्त तरीके से कंट्रीब्यूशन था, लगातार उस टीम को जिताने की कोशिश करते थे, बहुत अच्छे अच्छे डिसीजन भी लेते थे।
हम्म।
लेकिन बात वही आती है, मुझे अभी लगता है कि आरसीबी की टीम है ना, अभी तक आपको जब वो आप प्लेइंग इलेवन देखते भी है ना, तो ऐसा वो लगता नहीं कि ये पूरी बहुत मजबूत टीम है और उसमें वो पूरी टीम को ही काम करना पड़ेगा, खाली एक बंदे से काम नहीं बनेगा।
हम्म। हम्म। ये सिलेक्शन, क्योंकि मैं ये इसलिए इस सवाल को कर रहा हूँ क्योंकि हमने 2024 में देखा ऑक्शन में जब गौतम Gambhir टेबल पे बैठे थे, मिचेल स्टार्क को खरीदा, तो वो फैसला केकेआर के मैनेजमेंट का नहीं था, वो केवल गौतम Gambhir का था कि भाई साहब मुझे स्टार्क खरीदना है, चाहे बेशक मुझे कितना ही पैसा खर्च करना पड़ जाए, और स्टार्क ने वो काम करके भी दिखाया। मतलब आपके साथ अगर कोई ऐसा आदमी जुड़ा हुआ होता है तो उसकी चलती है। क्या आरसीबी में विराट कोहली की उतनी चलती है?
चलती होगी बिल्कुल, वाई नॉट, क्योंकि अगर आप देखते हैं विराट कोहली मतलब उन्हीं के ऊपर तो टीम खड़ी है।
हम्म हम्म। ना, बिल्कुल सही बात है,
अगर आप विराट कोहली को आरसीबी से अलग कर दें तो फिर आरसीबी की पहचान ही कहाँ है।
बिल्कुल ठीक है।
विराट कोहली हैं तो आरसीबी है, मुझे ऐसा लगता है।
हम्म हम्म
बट की बात ये भी आती है ना कि अगर इस टाइम विराट कोहली का रोल क्या है, कि क्या वो उतना एक्टिवली इन्वॉल्व हैं उस टीम के अंदर कि हर प्लेयर के सिलेक्शन के ऊपर जा रहे हैं, या वो ये देख रहे हैं कि मैं इस टीम का एक सीनियर खिलाड़ी हूँ, मेरा काम ये है कि मैं जब आरसीबी की ड्रेस कपड़े पहन लूँ, मैं आईपीएल में पहुँच गया हूँ, तो इस टीम के लिए मुझे अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करना है।
हम्म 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 हम्म
क्योंकि बहुत रोल्स चेंज हो जाते हैं। ये रोल हो सकता है कि इस साल फैफ डुप्लेसिस का हो, उनके कोचेज़ का हो, उनकी स्काउटिंग टीम का हो, क्योंकि हर जगह विराट कोहली नहीं हो सकते हैं, विराट कोहली एक ही जगह हो सकते हैं।
हम्म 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 हम्म
और जब वो इस टीम के कैप्टन थे तो वो कितना हर प्लेयर के सिलेक्शन पे नज़र रखे हुए थे।
हम्म
क्योंकि देखिए अगर आप हर टीम के उस मेंटोर का, कैप्टन का, कोचेज़ का रोल अलग होता है।
हम्म हर टीम का माहौल भी अलग होता है।
मेंटोर सारे काम नहीं कर सकता, कैप्टन हर कोई काम नहीं कर सकता।
हम्म बिल्कुल सही बात है।
जब तक वो कॉम्बिनेशन नहीं होगा ना तो वो टीम नहीं बनती है।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल।
अगर आप गौतम की बात कर रहे थे, गौतम ने जब इस टीम को देखा होगा तो उनको पता था, और ये बात हर किसी को पता कि पिछले कुछ साल से आप देखेंगे जो KKR के अंदर जो कमी थी वो ये थी कि कोई स्ट्राइक गेंदबाज नहीं था, नई गेंद पे जो आपको विकेट दिला सके, कि नई गेंद पे इतनी दहशत फैला दे कि आपके दो तीन विकेट उड़ गए तो जो पीछे मिडिल ऑर्डर वाले बल्लेबाज हैं वो आगे सोचें कि यार यहाँ रन बनाने हैं कि विकेट बचानी है।
हम्म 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 हम्म
तो इसी वजह से वो मिचेल स्टार्क का सिलेक्शन हुआ। उसके लिए आप ये देखिए कि माइंड क्लियर होना बहुत ज़रूरी है कि यार इस टीम के अंदर ये टीम और बेहतर कैसे हो सकती है।
हम्म। हम्म।
उसके बाद फिर पैसे नहीं देखते हैं, आप प्लेयर को देखते हैं कि यार कौन सा प्लेयर है जो इस टीम को एक चैंपियन बना सकता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
सब लोग बात कर रहे थे कि यार मिचेल स्टार्क को इतने पैसे दे दिए, प्रदर्शन अच्छा नहीं है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, क्या ज़रूरत थी। लेकिन जो मेन मुकाबले थे, आप देखिए जिस तरीके से उन्होंने गेंदबाजी करी है तो उससे पता चलता है कि किस वजह से वो इतना इन्वेस्टमेंट करी गई थी वहाँ पे।
बाद के दोनों बाद के मैंने दोनों में मैच देखो। हम्म, खासतौर पर ट्रेविस हेड को जिस तरीके से बोल्ड मारा फाइनल में मुझे अभी भी याद है कमाल की गेंद थी।
कमाल ही गेंद थी। और देखिए जब आप इस तरीके से एक मेन प्लेयर को आउट करते हैं ना, तो जो बाकी टीम के खिलाड़ी बैठे होते हैं ना ड्रेसिंग रूम में, उनको भी चिंता हो जाती है यार ये क्या गेंदबाजी हो रही है, हमारे एक ऐसे बल्लेबाज को आउट कर दिया जो मेन टीम है, जो लगातार गेंदबाजों के पीछे पड़ा हुआ था, उसी ने आगे ऐसी तरीके से आउट हो गया, आ गया, उसका बैट भी नहीं आई, इतनी देर में तो डंडे पे लग गई थी, और वो वापस जाके बाहर ड्रेसिंग रूम में बैठ जाए तो बहुत अलग इंपैक्ट आता है गेम का।
हाँ। हम्म। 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 हम्म, बिल्कुल अलग इंपैक्ट आता है और वहीं से मैच आ गया था। खैर अब चर्चा केकेआर की करेंगे क्योंकि केकेआर के साथ आपकी बड़ी कहानियाँ जुड़ी हुई हैं।
मुझे भी पता है आप बहुत बड़े फ़ैन हो।
<laughs> और वो सब कहानियाँ मैं जानना भी चाहता हूँ क्योंकि मेरे अंदर बड़े सवाल है आपको लेकर केकेआर को लेकर। शुरुआत केकेआर के जब आपका पहला सीजन 2012 रहा उसी सीजन से शुरू करें ग्यारह ग्यारह में शायद आपको उतने मौके नहीं मिले थे खेलने के लिए।
ग्यारह नहीं खेलने के मौके नहीं, शुरुआत के पाँच मैचेस खेला था मैं।
आप एक तरीके से ये समझ लीजिए केकेआर के रिंकू सिंह थे।
<laughs> नहीं जी नहीं, रिंकू सिंह बहुत बड़ा नाम है भाई, मेरे से बहुत ज़्यादा रन बनाया रिंकू सिंह ने।
दो हज़ार 2022 में रिंकू सिंह ने प्रदर्शन किया आखिरी मुकाबला कुछ अच्छा उसके बाद तेईस में हीरो बन गए। आपने 11 में प्रदर्शन किया बारह के हीरो बन गए।
देखिए रिंकू सिंह को जब आप देखते हैं ना, तो अगर आप तीन साल से अगर कोई भी डोमेस्टिक क्रिकेट फॉलो कर रहा है, उन सबको पता था कि रिंकू सिंह नेक्स्ट सुपरस्टार है, आने वाले टाइम में बहुत बड़ा काम करने वाला है, क्योंकि डोमेस्टिक क्रिकेट में बहुत ज़बरदस्त परफॉर्म कर रहे थे।
हम्म। हाँ। हम्म।
जब आप उत्तर प्रदेश के लिए उनको खेलते देखते थे, कोई भी फॉर्मेट हो, कभी भी उस खिलाड़ी को देख के ऐसे लगा ही नहीं कि इसके अंदर काबिलियत नहीं हो।
हम्म।
लगातार कंसिस्टेंटली हर मैच में उस लड़के ने बहुत ज़बरदस्त प्रदर्शन किया है।
हम्म बिल्कुल वो तो है जिस तरीके का परफॉर्म और जो सबसे बड़ी बात क्या मैच विनिंग मतलब नोट आउट रह के मैच जिता रहे ये बहुत बड़ी काबिलियत होती है।
बिल्कुल फॉर्मेट कोई भी हो, चाहे आप रेड बॉल की बात कर लीजिए, पचास ओवर की बात कर लीजिए, आप ट्वेंटी ओवर्स की बात कर लीजिए, उस बल्लेबाज ने लगातार अपनी टीम को मैच जिताए हैं।
हम्म फॉर्मेट कोई भी। हम्म। बिल्कुल।
और वो पता चलता है कि ना, कि आप देखेंगे ना कई बार आप प्लेयर्स की बात होती है, यार ये बीस ओवर में बहुत अच्छा खेलता है, ये पचास ओवर में बहुत अच्छा खेलता है, ये तो सिर्फ टेस्ट मैचेस का प्लेयर है। लेकिन रिंकू सिंह के अंदर ये काबिलियत है, उसको कोई भी फॉर्मेट खिला लीजिए, वो लगातार अच्छे रन बनाता है, अपनी टीम को मैचेस जिताता है।
हम्म हम्म। किसी भी सिचुएशन में भेज दीजिए वो हमने देखा।
बिल्कुल कहीं भी भेज सकते हैं आप उसको, आप ऊपर भी बैट चार नंबर ही बैटिंग करा सकते हैं, उसको छः नंबर ही बैटिंग करा सकते हैं।
बिल्कुल।
उसके अंदर, उस लड़के के अंदर इतनी काबिलियत है, वो वहाँ पे भी जाके मैचेस जिताएगा आपको।
बिल्कुल। तो बात 2012 की अगर करें तो शुरुआत के कुछ मैचेज आप खेले थे उसके बाद नहीं नहीं ग्यारह में तो आप आए थे बारह की मैं अगर बात करूँ तो कुछ शुरुआत के कुछ मैचेस खेले थे लेकिन ब्रेंडन मैकुलम क्योंकि विकेट कीपर बल्लेबाज के तौर पर थे तो उतने मौके नहीं मिले।
ग्यारह बार बार बोल रहे हो? अच्छा
शुरुआत में उतना प्रदर्शन बढ़िया नहीं था, लेकिन बात अगर फाइनल की करूं, क्योंकि फाइनल से कई सारी कहानियां जुड़ी हैं। पहले तो आपको मौका नहीं मिला था, वो कैसे मिला वो मैं जानना चाहता हूं, क्योंकि उसकी भी बड़ी दिलचस्प कहानी, आपका नाम था ही नहीं। ये भी मैंने सुना है कि आपको लग रहा था कि मौका मिलेगा नहीं तो प्रैक्टिस करनी भी बंद कर दी थी आपने, कम कर दी थी प्रैक्टिस, क्योंकि मौका तो मिलेगा नहीं भाई, ब्रेंडन मैकुलम है कैसे मुझे खिलाया जाएगा, तो प्रैक्टिस करनी भी बंद कर दी थी। पहले तो वो किस्सा मुझे बताइए, उसके बाद में ब्रेटली वाला किस्सा पूछूंगा, कैसे ब्रेटली को बाहर, क्योंकि ब्रेटली को खिलाना चाहते थे गौतम Gambhir फाइनल में, कैसे ब्रेंडन मैकुलम को बाहर करके, क्योंकि बड़े खिलाड़ी थे लेकिन आपके चक्कर में ब्रेंडन मैकुलम को भी बाहर होना पड़ा, वो क्या कहानी है?
ये सारी कहानी आईपीएल कमेंट्री मैंने ही सुनाई है त्यागी तेरे को। <laughs> और अब आप ही मेरे से प्रश्न पूछ रहे हो हैं? <laughs> चलो, मुझे ऐसा लगता है 2012 you know जब मैंने शुरू के, मुझे जितना याद है एक या दो मैचेस मैं नहीं खेला था।
हाँ।
ब्रेंडन मैकलम ने स्टार्ट किया था।
हम्म।
और उसके बाद क्या था, मैं उस सीज़न में डोमेस्टिक सीज़न नहीं खेला था, जो रणजी ट्रॉफी हम कहते हैं या लिस्ट क्रिकेट कह लीजिए, मैं उस सीज़न में भारतीय डोमेस्टिक क्रिकेट नहीं खेला था मैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो जब मैं डोमेस्टिक क्रिकेट नहीं खेल रहा था तो मेरे पास बहुत सारा टाइम था, तो मेरे पास बांग्लादेश से ऑफर आया लिस्ट क्रिकेट खेलने का, पचास ओवर क्रिकेट खेलने का, और मैं बांग्लादेश चले गया था एक डेढ़ महीने के लिए।
हम्म।
और लगातार वहाँ मैचेस खेल रहा था। वहाँ पे एक टीम के अंदर तीन प्रोफेशनल भी खेल सकते थे, तो बहुत कॉम्पिटिटिव मैचेस खेलने को मिले मुझे और काफ़ी अच्छा सीज़न रहा मेरा वहाँ पे। तो जब मैं वहाँ से वापस आया था आईपीएल से पहले, तो मैं बहुत कॉन्फिडेंट था क्योंकि काफ़ी रन्स बना के आ रहा था, मेरे बैट पे बॉल अच्छा लग रहा था।
हम्म।
तो मुझे था कि अगर मुझे मौका मिलेगा तो मैं रन्स बना दूंगा इस सीज़न मेरा, मतलब मुझे लग रहा है कि सीज़न मेरा हो सकता है।
हम्म। हम्म।
आ, उस साल ऑक्शन में ब्रेंडन मैकलम आया इस टीम के अंदर, तो मुझे ये पता था कि ब्रेंडन मैकलम आ गए तो मेरा जो खेलने का है हो सकता है फिफ्टी फिफ्टी हो, हो सकता है ना भी खेलूँ, हो सकता है खेलूँ खेलूँ तो एज ए बल्लेबाज खेलूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उस टाइम मुझे कोई रोल अपना बहुत क्लियर नहीं था।
हम्म।
लेकिन जब मैं वहाँ गया था तो जिस तरीके से गौतम हमेशा बात करता था, हमारी टीम के असिस्टेंट कोच थे विजय भाई, वो भी उन्होंने मुझे हमेशा भरोसा दिखाया कि नहीं कोई बात नहीं, अगर नहीं भी खेला तो मेहनत करते रहो, क्योंकि मेहनत कभी भी किसी की ख़राब नहीं जाती है, एक मौका ही आपको हीरो बना सकता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो शुरुआत के मैं दो मैचेस नहीं खेला था, फिर आरसीबी के खिलाफ मुकाबला था बैंगलोर के अंदर, तो वहाँ पे कुछ मैंने पैंतालीस के आसपास रन बनाए थे और बहुत अच्छी बैटिंग कर रहा था।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वहाँ से मुझे वापस वो कॉन्फिडेंस आया कि you know कि यार वापस एक पहला मैच खेला और अच्छा रन बन गए, इस चीज़ को मुझे कंटिन्यू करना होगा।
हम्म।
फिर लगातार मैं चार पाँच मैचेस खेला था और हर मैच में ना बैटिंग बहुत अच्छी हो रही थी, बीस पच्चीस रन बना रहे थे, लेकिन लंबे रन नहीं बना रहा था मैं।
हम्म। हम्म।
अब जब मैं तो हमेशा मानता हूँ जो टॉप थ्री के बल्लेबाज हैं अगर वो सेट हो जाएं तो उनकी कोशिश रहनी चाहिए बड़े रन्स बनाने की।
हम्म। हम्म, सही बात है।
तो मैंने बड़े रन्स नहीं बनाए, तो वो मैंने खुद ही अपने पाँव पे कुल्हाड़ी मार ली थी, अगर आपको सच बात बोलूँ तो।
हम्म। हम्म।
फिर उसके बाद में वो एक ऐसा टाइम आया कि जब मैं काफ़ी सारे मैचेस के लिए टीम स्कीम ऑफ थिंग्स में नहीं था, कि मैं बाहर ही बैठा हुआ था।
हम्म।
जब आप उस ज़माने जब आप बात करते हैं तो आपके पास ऐसा नहीं था कि नेट बॉलर्स होते थे, साइड आर्म फेंकने के लिए आपके पास लोग होते थे कि आपकी बैटिंग आती रहेगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
आपके पास वही गिने चुने जो आपकी टीम के पार्ट के गेंदबाज होते थे वही गेंदबाज होते थे, और वो जो खेल रहे होते थे ना उन्हीं को गेंदबाजी कर रहे होते थे।
हम्म।
तो वो आपको है ना फिर वो नेट्स में बैटिंग आनी कम हो जाती है, आप ज़्यादा से ज़्यादा थ्रो डाउन्स कर सकते हो।
हम्म। हम्म।
और जब आप नहीं खेल रहे होते ना तो आपके अंदर वो मोटिवेशन भी नहीं रहती अगर सच बोलो तो कि यार मैच तो खेलना है, किस लिए बैट पकड़ना है।
हम्म बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही। हाँ।
तो एक वो टाइम था मेरे ख्याल से बीस पच्चीस दिन का जब मैंने वो बैट को हाथ भी नहीं लगाया बिल्कुल।
हम्म।
मैं ग्राउंड में जाता था, सिर्फ कीपिंग करता था, फिटनेस करता रहता था, फील्डिंग करता था। और ये अच्छी अच्छी बात थी कि के के आर की टीम का जो माहौल था ना वो बहुत ज़बरदस्त था।
हम्म।
लोग इतने अच्छे थे, प्लेयर्स इतने अच्छे थे, हमारे कोचेज़ ने और गौतम ने टीम का माहौल इतना बढ़िया बनाया हुआ था, तो उस ड्रेसिंग रूम का जो एनवायरनमेंट था ना वो बहुत ज़बरदस्त था। तो हर किसी के साथ दोस्ती आ रही थी, बहुत बढ़िया मतलब। और अनफॉर्चुनेटली खेल ना खेलने का दुख तो था, बट ऐसा भी नहीं था कि यार मैं नहीं खेल रहा, वो खेल रहा है, ये खेल रहा है।
हम्म।
क्योंकि जब वो आप दोस्ती यारी इतनी अच्छी होती है ना तो आप हर अपनी टीम के खिलाड़ी के बारे में सोच रहे होते हैं यार कोई नहीं, ये खेल रहा है ना, ये अच्छा कर रहा है ना और टीम जीत रही है तो चलो कोई बात नहीं, आप अपना दुख भूल जाते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो धीरे धीरे टीम ने बहुत अच्छा खेलना शुरू किया, हम लगातार मैच ही जीतते गए। और पूना में मैच था जब हम दिल्ली के खिलाफ वो मैच था, हमारी टीम के बालाजी बहुत अच्छा कर रहे थे, लगातार हर मैच में बहुत अच्छी गेंदबाजी कर रहे थे।
हम्म। हम्म।
उस मैच में वो इंजर्ड हो गए थे।
हम्म।
आ, तो जब मैं जब वो इंजर्ड होके वापस ड्रेसिंग रूम में जा रहे तो मैं पीछे पीछे गया, तो जिस तरीके से बैठे थे तो काफ़ी परेशान थे। तो मैंने उनको लग गया था कि काफ़ी ज़्यादा चोट लग गई है उनको और उनका फाइनल खेलना बहुत मुश्किल है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और फाइनल भी चेन्नई में था और चेन्नई उनका होम ग्राउंड रहा है, तो उनके लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी थी अपने फैंस के साथ खेलना, बीच खेलना, तो उनके लिए बहुत बहुत एक मैसिव मौका था।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। बीच खेलना, बिल्कुल सही बात है। बिल्कुल।
तो जब वो काफ़ी ज़्यादा दुखी थे तो बट जब वो मैच जीत गए, किसी ने भी नहीं सोचा था कि यार एक तेज़ गेंदबाज की जगह एक बल्लेबाज, विकेट कीपर बल्लेबाज है, कोई भी सोच नहीं सकता।
हाँ बिल्कुल, मतलब गेंदबाज को रिप्लेस करने के लिए गेंदबाज ही आएगा।
जब कोई भी नहीं सोच सकता तो मैं भी नहीं सोच रहा था।
हम्म।
<laughs> तो मुझे था कि अगर तेज़ गेंदबाज इंजर्ड हुए तो हमारी टीम में प्रदीप सांगवान है, शमी है, दोनों बहुत ही अच्छे गेंदबाज हैं, डोमेस्टिक में लगातार अच्छा करते हैं।
हम्म।
शमी उस टाइम तक भारतीय टीम के लिए नहीं खेले थे, तो इन दोनों में से किसी को तैयार रहना पड़ेगा।
हम्म।
और दोनों ने अपने स्पाइक्स वाइक्स तैयार कर लिए थे कि यार हमें खेलने का मौका मिलेगा।
हम्म। अब मौका मिलने वाला है।
चेन्नई पहुँचे, एक दो दिन के आराम करने के बाद हमारे पास काफ़ी टाइम था वहाँ पे। तो जब प्रैक्टिस होनी शुरू हुई तब भी कोई ऐसा कुछ खास सोच नहीं दिख रही थी कि मैं खेलूँगा।
हम्म।
वही बल्लेबाज बल्लेबाजी कर रहे थे, मैं अपनी नॉकिंग हल्की फुल्की नॉकिंग तो भूल ही गया था, मैं बैट छोड़ रखा था, बस फील्डिंग करता ट्रेनिंग कर रहा था, यही चल रहा था।
हम्म। हम्म।
देन जस्ट मैच से एक दिन पहले थोड़ा सा मुझे बोला गया कि you know तैयार रहना।
हम्म।
तो मैंने कहा यार मजाक कर रहे होंगे, कहाँ तैयार रहना है, शमी तैयार हो रहा है, सांगवान तैयार हो रहा है, दोनों ने अपने नए नए स्पाइक्स के चश्मे वश्मे बाँध लिए हैं, मेरा कहाँ मौका मिलेगा।
हाँ, हम्म।
तो फिर मुझे मुझे गौतम ने बोला था, विजय भाई ने बोला था कि थोड़ा सा रेडी रहना, हो सकता है।
ये किसने बोला तैयार है ना? हम्म। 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 हम्म।
ऐसा नहीं था कि बोल दे कि खेलोगे, लेकिन थोड़ा सा ये था कि तैयार रहना।
हम्म।
और मुझे ये भी था कि ब्रेंडन मैकलम लगातार कितना अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं, तो हर मैच में उनकी और गौतम की बहुत अच्छी पार्टनरशिप हो रही थी।
हाँ सही बात है। हम्म।
तो मैंने कहा यार मजाक कर रहे होंगे, वैसे ही शायद मेरा कॉन्फिडेंस बूस्टअप कर रहे होंगे, <laughs> मेरे से मजाक कर रहे होंगे।
हम्म। हाँ,
तो मैंने कहा चलो कोई नहीं। तो वो पहला दिन था ऐसा, मैं थोड़ा सा अपना बैट और ग्लव्स मैंने निकाला और मैं अंडर लाइट्स हमारी प्रैक्टिस थी, तो मैं थोड़ी बहुत वो काफ़ी दिनों के बाद मैंने थोड़ा बैट को बॉल लगाया था, थोड़ी बहुत नॉकिंग करी थी।
हम्म। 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 हम्म।
तो मैं नॉकिंग कर गया, नॉकिंग करने का भी इतना दिल नहीं था यार, आधे मन से नॉकिंग कर रहा था, और मैं थोड़ी देर नॉकिंग करके अपने वापस आ गया।
हम्म। हम्म।
तो मैं और सांगवानी बैठे हुए थे रात को, हम आराम से गपशप मार रहे थे। तो सांगवान मुझे कह रहा, कह रहा भैया मुझे लग रहा है शायद आप खेलोगे।
हम्म।
मैं उसे कह रहा, मैं यार तू मजाक करने के तुझे मैं ही मिला हूँ, <laughs> तू अपने नए नए जूते पे तैयारी कर रहा है तो मुझे भी मज़े ले रहा है।
हाँ।
कहता नहीं भैया मुझे लग रहा है कि शायद आप खेल जाओगे। मैंने कहा मुझे लग रहा है तू खेलेगा, तेरे शमी में से खेलेगा।
हाँ। हाँ। हम्म।
तो यही बहस चलती रही, दोनों को क्लियर नहीं था कि कौन खेलेगा, तीनों को क्लियर नहीं था।
हम्म। हम्म।
फिर जब नेक्स्ट डे की बात है, जब नेक्स्ट डे जस्ट मीटिंग से पहले आ, गौतम ने मुझे बोला और विजय भाई ने बोला कि आप खेल रहे हो।
हम्म।
तो यार मुझे लगा मैं खेल रहा हूँ, ये कैसे हुआ?
हम्म। हम्म।
मुझे नहीं पता था कि शायद ब्रेंडन मैकलम इस टीम में बाहर बैठे हैं। मुझे लगा कि मैं शायद तीन नंबर बैटिंग करूँगा, मैकलम तो खेल ही रहे होंगे, तो आ, शायद हो सकता है चेन्नई की विकेट जैसी होती थी, स्पिनर्स हमारे पास वैसे ही बहुत सारे हैं, एक गेंदबाज की हट गया है, उसकी जगह बल्लेबाज को थोड़ा ज़्यादा बड़ा कर रहे हैं, तो मैं तीन नंबर बैटिंग आएगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जब ड्रेसिंग टीम मीटिंग के लिए गए, वहाँ मीटिंग हमारी शुरू हुई, वहाँ पे पता चला कि मैकलम की जगह मैं आ रहा हूँ और बालाजी की जगह ब्रेटली आ रहे हैं, क्योंकि एक बहुत बड़ी कॉल थी और ये गौतम जैसे लोग ही इतनी बड़ी कॉल ले सकते हैं, क्योंकि आप गौतम ने कभी भी है ना उसको ये नहीं सोचा उसने कि लोग क्या सोचेंगे, उसने हमेशा जो सोच रही है ना, सोच ये रही है कि किस तरीके से टीम जीत सकती है और किस तरीके से टीम बना सकते हैं।
ब्रेट ली आ रहे हैं। हम्म। हम्म। हम्म।
अगर आप लोगों की सोचने जाते हो ना, कभी आप टीम नहीं बन सकती।
हम्म।
एंड कभी भी है ना वो बड़े डिसीजन लेने के लिए ना किसी उसने सोचा नहीं है, उसने सोचा है कि इस मैदान पे, इस पिच के ऊपर मेरी बेस्ट टीम क्या हो सकती है, कौन मुझे मैच जिता सकता है।
हम्म। हम्म।
और ऐसा नहीं था कि उसने ये सोचा था कि बिस्ला मैच जिता देगा, उसको ये पता था कि ब्रेटली हो सकता है मैच जिता सकता है, क्योंकि एक स्ट्राइक बॉलर चाहिए था।
हम्म। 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 हाँ, हाँ।
बालाजी अगर आप देखते हैं, बालाजी ने उस सीज़न में जिस तरीके से गेंदबाजी करी थी, लगातार उसने विकेट्स लिए थे।
हम्म।
अब जब बालाजी उस टीम में नहीं, फाइनल में नहीं खेलेंगे, तो उन, उसको ज़रूरत थी कि एक ऐसा तेज़ गेंदबाज उसके पास हो, क्योंकि सी एस के को अगर हराना है तो उनके जो टॉप तीन चार बल्लेबाज हैं, रैना है, हसी है, मुरली विजय है, उनको आउट करना बहुत जल्दी ज़रूरी है।
हम्म। हम्म।
अगर वो आउट नहीं हुए तो फिर आपसे वो गेम है ना दूर खींच के ले जाते हैं।
हम्म। हम्म।
तो उनको आउट करने के लिए जो हमारी टीम के पास जो बेस्ट ऑप्शन थी वो थी ब्रेटली।
हम्म।
अब वो ब्रेटली आएंगे तो किसी फॉरेन प्लेयर को बाहर जाना पड़ेगा।
हम्म।
फॉरेन में साकिब आपके चेन्नई में बहुत काम आएंगे, सुनील नारायण बहुत काम आएंगे, जैक कैलिस के बारे में कोई सोच भी नहीं सकता।
हम्म। हम्म।
तो जो चौथी ऑप्शन थी वो थी ब्रेंडन मैकलम, बेचारे वो फंस गए।
हम्म। हम्म। नहीं, वैसे ये बहुत बड़ा कॉल था क्योंकि किसी ने सोचा, और खुद ब्रेंडन मैकुलम ने भी नहीं सोचा होगा कि भाई मुझे फाइनल में बाहर बैठना पड़ेगा। लेकिन बड़ा कप्तान वही होता है जो बड़े मौकों पर बड़ा फैसला लेता है।
बिल्कुल नहीं सोचा होगा। और देखिए ऐसा नहीं था कि वो ब्रेंडन मैकलम को बाहर बिठाने की बात थी, वो ये बात ये थी कि किस तरीके से मैच जीतना पड़ेगा और कौन से एक ऐसे खिलाड़ी हैं जो जिता सकते हैं।
हम्म। हम्म।
इट, ये नहीं था कि वो ब्रेंडन मैकलम को बाहर करेंगे, उनकी जगह बिस्ला आएगा, बिस्ला अच्छा प्रदर्शन करेगा, बिस्ला मैच जिता देगा।
हम्म।
बात ये थी कि किस तरीके से इस टीम का कॉम्बिनेशन और बेटर हो सकता है।
हम्म।
अगर आप सीएसके को हराना है तो आपके पास वो इतने अच्छे उस ज़माने में आपके पास बॉलिंग यूनिट होनी चाहिए जो अच्छा कर सके और उनके बल्लेबाजों को शांत कर सके।
हम्म।
क्योंकि सी एस की जब आप बैटिंग देखते थे ना उस टाइम में, बहुत ही स्ट्रांग थी, बहुत ताकत थी उस बैटिंग लाइनअप में।
हम्म। हम्म।
तीन मुरली विजय आप देख लीजिए, सुरेश रैना को देख लीजिए, हसी को देख लीजिए, आप ms dhoni को देख लीजिए, क्योंकि आप उस बैटिंग यूनिट को आउट करने के लिए आपके पास गेंदबाजी अच्छी होनी बहुत ज़रूरी थी।
बिल्कुल। हम्म। एम एस धोनी का गोल्डन टाइम था वो।
और जब आप गौतम को देखते हैं ना तो कभी भी उनने, मुझे लगता है कि कैरियर के अंदर आप कभी देख लीजिए, जितना बड़ा मौका था ना उतना बढ़िया उन्होंने प्रदर्शन किया है, उतना बढ़िया वो निखर के आए हैं।
हम्म। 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 हम्म।
अगर आप उसके लिए, अगर आप वो देखिए, जब आपको आपका गोल क्लियर हो ना कि यार इस टीम को जीतना है, तो आप ये नहीं सोचते आप कि यार ये इंडिविजुअल को प्रेफरेंस देनी ज़रूरी है या इस इंडिविजुअल को प्रेफरेंस देनी ज़रूरी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप ये सोचते हैं कि आप किस तरीके से इस टीम को जिता सकते हैं।
हम्म।
जैसे अभी आपने ऑक्शन की भी बात करी थी, मिचेल स्टार्क की कॉल कोई आसान कॉल नहीं थी, बहुत बड़ी कॉल थी, लेकिन उन, उनको पता था कि मैं इस टीम को कैसे चैंपियन बना सकता हूँ, उसके लिए क्या क्या खिलाड़ी, किन किन खिलाड़ियों की ज़रूरत है, और जिन जिन खिलाड़ियों की ज़रूरत है वो उस टीम का हिस्सा होना बहुत ज़रूरी है।
हम्म। हम्म, सही बात, बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। हम्म।
फिर आप वो पैसे नहीं देखते हैं।
हम्म।
तो ये जब कॉल थी, जब 2012 की आप फाइनल की बात करते हैं, बहुत बड़ी कॉल थी, और मैक्सिमम लीडर्स आप देखते हैं नहीं ले सकते ऐसी कॉल, मना कर देते हैं कि नहीं यार क्या ज़रूरत है, अगर बाई चांस कुछ गलती होगी और ये मैच नहीं जीते तो हर कोई पीछे पड़ जाएगा, मैकलम को ड्रॉप कर दिया।
हम्म। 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 इधर उधर होता बिल्कुल। बिल्कुल सही बात है।
हर कोई बंदा ये कहता अगर उस मैच में अगर अनफॉर्चुनेटली हम हार जाते तो हर कोई ये बंदा कहता है कि यार मैकलम को कैसे ड्रॉप कर सकते हो।
हम्म। हम्म।
और ऑब्वियसली मैं भी सोच रहा हूँ कि मैकलम को कैसे ड्रॉप कर सकते हो, लेकिन उसको ब्रेटली चाहिए था वहाँ पे, क्योंकि तो ब्रेटली को चाहिए तो किसी एक फॉरेन प्लेयर को तो बाहर बैठना पड़ेगा ना।
बिल्कुल। हम्म। हम्म। हम्म।
तो अनफॉर्चुनेटली वो ब्रेंडन मैकलम थे उस मैच में।
हम्म।
और अच्छा लीडर वही है जो दुनिया के बारे में नहीं सोचता, वो अपनी टीम के बारे में सोचता है, और यही स्पेशल चीज़ है गौतम Gambhir की।
हम्म। मतलब Gambhir की उस चाल ने ही धोनी को मात दे दी वहाँ पे।
बिल्कुल कह सकते हैं आप, क्योंकि देखिए गौतम को अगर आप देखते हैं ना, गौतम को टीम बनानी आती है और टीम चलानी आती है और टीम को चैंपियन बनाना आता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये एक खास लीडर की निशानी होती है।
हम्म।
जब आपको पता है कि देखिए ऑक्शन में तो कितनी बार आप देख चुके हैं आईपीएल में, आप टीम्स को देखते हैं, आप कहते हैं यार इससे बड़ी टीम कोई हो सकती है, और वो टीम कहीं भी जीतती नहीं है।
हम्म। हम्म।
यार इस टीम के पास ये भी खिलाड़ी है, वो भी खिलाड़ी है, वो भी खिलाड़ी है, लेकिन वो टीम जीतती नहीं है।
हम्म।
जीतती वही है जो इकट्ठे मिलजुल के खेलती है और जिसका लीडर को गेम जीतना आता है, किस तरीके से मैचेस जीत सकते हैं।
हम्म।
क्योंकि बहुत बार ऐसा मौका आएगा जब वो बराबरी का खेल होगा, आखिरी बॉल तक नहीं पता तो कौन सी टीम जीतेगी, लेकिन उन मैचेस को जीतने के लिए वो टीम का एनवायरनमेंट होना बहुत ज़रूरी है, ड्रेसिंग रूम के अंदर यूनिटी होनी बहुत ज़रूरी है, उसके अंदर आपको अच्छे लीडर्स लगते हैं और वो क्वालिटी है गौतम की, किस तरीके से आपको टीम बनानी है, चलानी है।
हम्म। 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 हम्म।
आप एज ए मेंटोर आप देख लीजिए पिछले तीन साल से, इस साल के क्या चैंपियन बनी है, उससे पहले आप दो दो साल एलएसजी के साथ थे, दोनों साल एलएसजी क्वालिफाई करिए, तीनों साल आप टीम को क्वालिफाई कर रहे हैं, एक बार चैंपियन बन रहे हैं, तो कुछ तो आप में अंदर अलग बात है ना, कुछ तो आपके अंदर एक क्वालिटी है जो टीम बनाते हो, जिताते हो, क्योंकि बहुत कम लोग ऐसा कर पाते हैं।
हम्म। हम्म, बिल्कुल सही बात है। हम्म। हम्म। हम्म, बिल्कुल सही। हम्म। बिल्कुल। आपने तो आप गौतम Gambhir के साथ खेले भी हो, सब चीज़ देखी, आपको लगता है कहीं ना कहीं कि Gambhir के साथ गलत हुआ, उनको टीम का कैप्टन बनना चाहिए था जितनी काबिलियत उनके अंदर है?
देखिए ये कॉल्स है ना, आप अगर आप बात करते हो उनकी काबिलियत की तो काबिलियत हंड्रेड परसेंट है उनके पास।
हम्म। हम्म।
कोई डाउट ही नहीं है कि उनसे अच्छा कोई लीडर हो सकता है। बहुत ज़बरदस्त लीडर है।
हम्म।
मैं अगर मेरे आप टाइम की बात करते हैं और मैं जब उनको देखता था, जो मैंने टाइम चार साल के के आर में उनके साथ रहा, वो कभी भी है ना, जो सबसे अच्छी क्वालिटी है ना गौतम की, कभी भी है ना डिफरेंस नहीं समझते कि यार ये अनकैप्ड खिलाड़ी है, यार ये बहुत बड़ा खिलाड़ी है।
हम्म।
तो ऐसा नहीं कि बहुत बड़े खिलाड़ी से अलग तरीके से बात करेंगे या उसको अलग तरीके से ट्रीट करेंगे और एक ऐसे खिलाड़ी से जो अभी तक डोमेस्टिक में अपना नाम बना रहा है उसको अलग तरीके से ट्रीट करेंगे।
हम्म।
वो हर कि, किस खिलाड़ी को एक ही नज़रिए से देखते हैं।
हम्म।
वो ये देखते हैं कि अगर आप जैसे मैं नाम लूँ के के आर का, ये के के आर की टीम में हिस्सा हो चुका है।
हम्म।
अब फ़र्क नहीं पड़ता ये ऑस्ट्रेलिया के लिए खेलता है या ये त्रिपुरा के लिए खेलता है, ये के के आर का हिस्सा है और इसके लिए मेरे को हंड्रेड परसेंट इस तरीके से देखना, अगर ये मुझे मैच जिता सकता है ना तो ये मेरे लिए इंपॉर्टेंट है।
हम्म। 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 हम्म।
अगर ये इसकी कमिटमेंट इस टीम को है ना तो मेरी कमिटमेंट इसके लिए है।
हम्म।
अगर आप देखिए, मुझे याद है कि जब हम पहले दूसरा साल था आईपीएल का, इंटरनेशनल प्लेयर्स सारे जब हम पहली बार गए थे बिजनेस क्लास से आते थे और अनकैप्ड प्लेयर्स इकोनॉमिक क्लास में थे, तो उसने बोला सब चीज़ बराबर होनी चाहिए, हर कोई खिलाड़ी बिजनेस क्लास से आएगा।
हम्म। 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 हम्म।
तो और कई बार मैंने ऐसे देखा कि एरोप्लेन में जब जा रहे हैं, बिल्कुल, कि हम जा रहे हैं और गौतम इस टीम के लीडर थे और बिजनेस क्लास इतनी सारी सीट्स नहीं होती हैं एरोप्लेन के अंदर, तो अपनी सीट छोड़ के किसी एक कोई एक लंबे कद का तेज़ गेंदबाज है उसको ब्रेक की ज़रूरत है तो अपना बिजनेस क्लास छोड़ के उसको दे देते थे कि आप आगे बैठिए, और वो पीछे आगे आराम से इकोनॉमिक क्लास में बैठे होते थे।
जब KKR में थे। हम्म। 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 हम्म।
तो कभी भी मुझे नहीं लगता कि गौतम Gambhir ने किसी भी खिलाड़ी में फ़र्क समझा है, क्योंकि आप जब उस टीम के लीडर हैं ना तो फ़र्क नहीं होना चाहिए, खिलाड़ी खिलाड़ी है और वो उस टीम का हिस्सा है, चाहे वो एक अनकैप्ड खिलाड़ी हो चाहे वो एक बहुत बड़ा इंटरनेशनल खिलाड़ी हो, क्योंकि वो टीम एक है।
हम्म। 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 हम्म।
जब वो टीम एक है तो उसके खिलाड़ी भी सब बराबर होने चाहिए।
हम्म। बिल्कुल, देखिए अगर कोई कैप्टन इस तरीके की सोच रखेगा तो खिलाड़ियों का मनोबल बढ़ता है कि एक यूनिटी के साथ खेलोगे तो अच्छा प्रदर्शन होगा।
बिल्कुल बढ़ता है, तभी तो एक अच्छा स्ट्रॉन्ग ड्रेसिंग रूम में आपका माहौल होता है, तभी तो माहौल अच्छा होगा तभी जीतेंगे।
हम्म, बिल्कुल सही बात है।
अगर आपके आप ये देखिए कि बीस खिलाड़ी हों और छः खिलाड़ी नाराज़ होकर कोने में बैठे रहेंगे तो टीम का माहौल अच्छा नहीं रहेगा।
हम्म।
वो कहीं ना कहीं आपकी बातें ऐसी चलती रहेंगी जहाँ से आप वो एक टीम विजेता नहीं बन सकती।
हम्म। बिल्कुल सही बात है।
अगर आपको चैंपियनशिप जीतनी है तो बीस के बीस को एकजुट होकर एक ही चीज़ सोच रखनी पड़ेगी, और वो तभी हो पाएगा जब वो बीस के बीस प्लेयर अपने आप को समझेंगे कि हम इस टीम को चैंपियन बना सकते हैं।
हम्म। हम्म।
खाली दस सोचेंगे हम इस टीम को चैंपियन बना सकते हैं, बाकी दस ना सोचें तो आप चैंपियन नहीं बन पाओगे।
Gambhir के कैप्टनसी का सवाल मैं इसलिए भी पूछ रहा हूँ क्योंकि जब धोनी को कैप्टन बनाया जा रहा था 2007 टी ट्वेंटी विश्व कप जब शुरू हुआ था तो धोनी को जिम्मेदारी दे दी उस टीम में, लेकिन Gambhir का बहुत बड़ा किरदार था। आप एज ए सीनियर खिलाड़ी की बात कर लीजिए, मैंने ये सवाल सहवाग सर से भी पूछा था, <laughs> मैंने कहा कि आपको रिग्रेट होता है कभी कि आपको कैप्टन होना चाहिए था उस सीरीज में, क्योंकि एज ए सीनियर खिलाड़ी तो आप थे, आपको मौका मिलना चाहिए था। उन्होंने बोला हाँ बिल्कुल, मुझे मैं, मैं, मुझे मैंने पूछा था ये सवाल, तो उन्होंने बोला कि हाँ बिल्कुल। तो सहवाग चलो नहीं, लेकिन Gambhir भी तो सीनियर खिलाड़ी थे, अच्छे खिलाड़ी थे, और फाइनल में Gambhir ने रन भी बनाए थे पाकिस्तान के खिलाफ। 2011 के फाइनल की बात कर लीजिए, वहाँ भी Gambhir ने दोनों दोनों बार चैंपियन बनी धोनी की कप्तानी में, तो Gambhir का बड़ा योगदान था। मेरा सवाल इसलिए भी है क्योंकि Gambhir ने ना केवल टीम इंडिया को चैंपियन बनाया है बल्कि KKR को बनाया है। तो ऐसा खिलाड़ी अगर कप्तान बन जाता तो माहौल अलग होता।
देखिए, मुझे ऐसा लगता है कि अगर आप बात करते हैं गौतम Gambhir की और 2007 वर्ल्ड कप की बात करी, Gautam Gambhir as a player जहाँ पे इंडियन टीम को ज़रूरत पड़ी है या जितना मुश्किल वो मैच है उसमें गौतम Gambhir आपको ज़रूर देखेंगे, आपको अच्छी बैटिंग करते हुए देखेंगे, रन्स बनाते हुए देखेंगे।
हम्म। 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 खड़े नजर आएंगे,
2011 देख लीजिए आप, दो हज़ार सात देख लीजिए, दोनों ही जो आप वर्ल्ड कप जीते हैं भारतीय टीम उनके टाइम में कितना ज़बरदस्त उनका प्रदर्शन रहा है।
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल सही बात है।
जब आप लीडरशिप की बात करते हैं ना, 2007 में जब आप ms dhoni ने वर्ल्ड कप जीत लिया ना, उसके बाद तो पीछे मुड़ के देखा ही नहीं है।
हम्म।
उसके तो किसी भी खिलाड़ी को मौका मिला ही नहीं।
हम्म।
आप कितने सारे लीडर्स देख लीजिए, आप यूवी पा को देख लीजिए, वीरू भाई को देख लीजिए, गौतम को देख लीजिए, भज्जूपा को देख लीजिए, कितने सारे ऐसे खिलाड़ी थे जो बहुत बड़े नाम थे, लेकिन वो मौका मिल ही नहीं पाया क्योंकि जगह बनी नहीं कभी।
हम्म।
जब एक आपकी टीम में एज ए कैप्टन है जो चार साल के अंदर दो बार वर्ल्ड कप जीत जाता है, तो फिर वो ऑप्शन बचती भी नहीं है।
हम्म।
और आप अगर आप बात करते हैं ना कैप्टनसी की, तो ms dhoni ने कभी कुछ गलत किया भी नहीं, उनकी कैप्टनसी पे डाउट करना भी नहीं चाहिए।
हम्म। हम्म।
जिस तरीके से उन्होंने भारतीय क्रिकेट को चलाया है, कोई डाउट होना ही नहीं चाहिए।
हम्म।
तो जब वो इतना अच्छा आपको लीडर मिल जाता है ना, तो बाकी को मौके नहीं मिलते हैं।
हम्म।
लेकिन जब आप गौतम की काबिलियत की बात करते हैं तो उसमें भी कोई डाउट नहीं होना चाहिए।
हम्म।
जब जब उनको मौका मिला है तो वहाँ वहाँ वो आपको खड़े दिखे हैं।
हम्म। हम्म।
और फिर एक आपका ना रोल अलग हो जाता है। जब KKR में थे तो वो लीडर थे, कैप्टन थे उस टीम के, और बहुत बढ़िया तरीके से उन्होंने कैप्टनसी करी है।
हम्म। हम्म।
और भारतीय टीम की भी जब कैप्टनसी करी है ना, बहुत ज़्यादा मौके नहीं मिले हैं, लेकिन जब भी उनको मौके मिले हैं तो बहुत ज़बरदस्त रिकॉर्ड है उनका और बहुत बढ़िया तरीके से उन्होंने काम किया।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन वो एक ऐसे खिलाड़ी हैं, मुझे ऐसा लगता है भारतीय जब वो जर्सी पहनते हैं ना तो और निखर के आते थे और ज़बरदस्त प्रदर्शन करते थे।
हम्म।
पाकिस्तान के खिलाफ देख लीजिए कितना अच्छा बढ़िया प्रदर्शन रहा था उनका।
हम्म,
और वो जितना मुझे ऐसा लगता है जब वो
मतलब मैदान पर लड़ने वाले खिलाड़ी थे।
बिल्कुल, आपकी बैटिंग में दिखता है उनका कि जब उनको पता है ना कि यार इस मुश्किल ये टीम फंस गई है और ये बहुत अहम मुकाबला है, तो उनका प्रदर्शन और निखर के आता था।
हम्म। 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 Gambhir को लेकर मेरा, Gambhir ने खुद खुले तौर पर कई बार मन से भी ये बात की, प्रेस अपनी बातों में कही है जब मीडिया के सामने आते हैं कि मतलब जो मुझे मिलना चाहिए था वो मिला नहीं, जितनी शोहरत मिलनी चाहिए थी, क्योंकि मेरे पास पीआर नहीं थी। ये पीआर का शब्द का बड़ा इस्तेमाल करते हैं। आपको क्या लगता है?
देखिए, वो मुझे ऐसा लगता है कि
मतलब जितना नाम होना चाहिए था उतना मतलब हुआ नहीं।
नहीं, नाम क्यों नहीं है?
हाँ, मतलब
कहाँ नाम नहीं है मुझे बताइए।
<laughs> Gambhir बोलते हैं कि पीआर अगर मेरी बेहतर होती तो शायद और बेहतर होता।
नहीं, मुझे नहीं लगता, मुझे ऐसा नहीं लगता कि गौतम ने कभी ये बात बोली कि उनका नाम नहीं है, हर जगह उनका नाम है।
हम्म हम्म हाँ।
क्योंकि लेकिन ये है कि लोगों की सोच है कि लोगों को लगता है कि you know वो जिस तरीके से ना एक सीधी बात करते हैं, साफ बात करते हैं।
हम्म हम्म हम्म
अब साफ बात को आप तोड़ मरोड़ कैसे लेना चाहते हैं वो आपके ऊपर निर्भर करता है। उन्होंने मुझे नहीं लगता कि उससे बड़ी अचीवमेंट्स कोई हैं।
हम्म
आप 2007 में देख लीजिए, 2011 में देख लीजिए, जब 2012 में KKR की टीम जीती है उस साल उनका प्रदर्शन देख लीजिए, हर जगह तो खिलाड़ी दिखा है आपको।
हम्म
आपके खिलाड़ी के तौर पे बहुत ज़बरदस्त उसने प्रदर्शन किया है। अब मेंटोर के तौर पे जहाँ भी जा रहे हैं उस टीम को निखर के निखार के लेके आ रहे हैं, तो इससे बेहतर और क्या हो सकता है।
हम्म
और काम से तो नाम बनता है, और काम जब इतने ज़बरदस्त हैं तो नाम कैसे नहीं बनेगा।
बिल्कुल सही बात। हम्म
और ये तो मुझे लगता है ऐसा कि सोच लोगों की ऐसी है कि उस चीज़ को नेगेटिव वे में ले जाते हैं।
हम्म
अब अगर कोई बंदा दिल से बात कर रहा है, आदमी पीआर कहाँ काम आता है कि दो खिलाड़ी एक जैसे हैं, लगातार एक जैसा प्रदर्शन कर रहे हैं और एक की टीम उसको ऊपर ले जाती है।
हम्म हम्म
लेकिन जब आपको पता है यार आपने इतना ज़बरदस्त प्रदर्शन कर रखा है तो सोचना ही क्यों है। और ना मुझे नहीं लगता कि उनके दिमाग में ऐसी कोई सोच है।
हम्म हम्म
कहीं भी देख के ऐसा नहीं लगता कि गौतम ऐसी बात कह रहे हैं कि नहीं मेरे को ऐसे पूरा मौका नहीं मिला या वो नहीं मिला। सब कुछ I think जिस तरीके से उन्होंने प्रदर्शन किया है, क्या कमाल का प्रदर्शन किया है, और सुनहरे अक्षरों में नाम लिख देना चाहिए गौतम Gambhir का, क्योंकि जहाँ भी जाते हैं उस टीम को विजेता बनाते हैं।
हम्म हम्म हम्म। अभी गौतम Gambhir से बात होती है आपकी हाल के दिनों में?
बिल्कुल होती है,
बिल्कुल होती है। <laughs> के क्या को छोड़ के टीम इंडिया में जा रहे हैं, कैसा लग रहा है? मतलब टीम इंडिया में जाने के बाद कुछ बदलेगा आपको लगता है कि?
चैंपियन बनाएंगे इस टीम को।
हम्म
क्योंकि आप देखें कि मैं जैसे पहले भी कह रहा था, गौतम को टीम बनानी आती है, गौतम को टीम में वो यूनिटी लानी पड़ आनी आती है।
हम्म हम्म
खुद दो बार वर्ल्ड कप जीत चुके हैं, उनको पता है किस तरीके से वर्ल्ड कप जीता जाता है, तो एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा है उनके पास।
हम्म
लगातार आईपीएल में अब पिछले तीन साल से बहुत बढ़िया काम कर रहे हैं, उनको पता है कि you know किस तरीके से टीम को आगे लेके जाना है और लगातार कर भी रहे हैं। तो मुझे लगता है भारतीय क्रिकेट के लिए बहुत अच्छा रहेगा कि एक ऐसा लीडर उस टीम के अंदर आ रहा है जिसको टीम को चैंपियन बनाना आता है।
हम्म
और मैं उम्मीद करता हूँ पहली बात तो ये भारत इसी वर्ल्ड कप को जीते, लेकिन ये टीम मुझे लगता है गौतम की लीडरशिप के अंदर और ज़्यादा निखर के आएगी और बेहतर क्रिकेट खेलेगी।
हम्म
ऑलरेडी बहुत अच्छा खेल रही है, लेकिन और बेहतर क्रिकेट खेलेगी।
हम्म। गौतम Gambhir की कप्तानी में आप कौन सी तीन बातें अगर मैं पूछना चाहूँ कि सबसे अच्छी जो अब टीम इंडिया में इंप्लीमेंट वो करेंगे आपको लगता है, क्योंकि आपने तो उनके साथ देखा है, क्या क्या सबसे बड़े काम कर सकते हैं?
देखिए कैप्टनसी और जब आप उस टीम में कोच बनते हैं ना, दोनों में बहुत बड़ा फ़र्क है।
हाँ बिल्कुल सही बात, बिल्कुल सही बात।
जब आप कैप्टन होते हैं तो आप खुद खेलते हैं, आप उस टीम के अंदर जब आप अंदर भी खड़े हैं, आप गेंदबाजों का किस तरीके से बदलाव करना है, कब किसको गेंदबाजी करना है, बहुत सारे डिसीजन आप खड़े होकर ले सकते हैं।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल कोच बनते हैं।
जब आप कोच बन जाते हैं ना, आप खुद नहीं खेल सकते हैं, फिर आपको आप सिर्फ गाइड कर सकते हैं टीम को कि आप ये कर सकते हैं, आप कैप्टन को सपोर्ट कर सकते हैं।
हम्म बिल्कुल सही बात है। हाँ बिल्कुल।
आपका काम हो जाता है कि किस तरीके से वो बेस्ट परफॉर्मेंस निकालनी है उस प्लेयर्स की। अगर आप ये ये क्वालिटीज़ देखिए ना तो गौतम में शुरुआत से ही है, शुरुआत से ही मुझे लगता है वो लीडर है।
हम्म।
कि जब वो आप देखते हैं कि दिल्ली के लिए अंडर नाइनटीन भी खेलते थे, वो हमेशा आपको दिखते थे लीडर कि यार गौतम में इस इस लड़के में कुछ कुछ तो खास बात है, ये अलग ही दिखता है बिल्कुल।
हम्म।
क्योंकि इस शुरुआत से ही ना वो टीम की जो एक भावना थी ना गौतम के अंदर वो दिखती है।
हम्म।
और आपके अंदर वो लीडर होना बहुत ज़रूरी है कि किस तरीके से आपने इस टीम को चलाना है, चाहे वो आप के के आर की बात कर लीजिए, चाहे वो इंडियन टीम की बात कर लीजिए, है तो क्रिकेट ही ना, लड़ाई तो बैट और बॉल के बीच में ही है, ऐसा तो नहीं है कि वो बैट और बॉल बदल जाते हैं।
हम्म।
हाँ, किस तरीके से उस टीम को हैंडल करना है, क्योंकि आप ये देखते हैं कि आईपीएल में <clears throat> जब आप क्रिकेट की बात करते हैं तो अलग अलग देश के खिलाड़ी आते हैं, वहाँ पे जो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी रहती है वो अलग हो जाती है।
हम्म।
अलग स्टेट के लोग आ रहे हैं, अलग कंट्रीज़ के लोग आ रहे हैं, उनसे किस तरीके से बेटर प्रदर्शन करना है। जब आप फिर इंडियन टीम की बात आती है ना तो फिर आपका वो रोल चेंज हो जाता है कि वहाँ पे वो प्लेयर्स आ रहे हैं कि वहाँ पे से थोड़ा सा ये हो जाता है कि यार आईपीएल के ये उस टीम का कैप्टन है, ये उस टीम का कैप्टन है, पाँच छः कैप्टन इकट्ठे हो जाते हैं, उनसे किस तरीके से वो तालमेल बिठाना है, कैसे बेस्ट प्रदर्शन निकलवाना है। और मुझे ऐसा लगता है कि इस चुनौती को है ना बहुत बढ़िया तरीके से गौतम संभालेंगे और बहुत बढ़िया काम करेंगे।
बहुत बढ़िया काम करेंगे, चलिए ठीक है। लेकिन KKR को तो छोड़ के जा रहे हैं।
<laughs> चलो के के आर को छोड़ दिया, लेकिन भारतीय टीम का तो फायदा होगा,
हाँ, टीम इंडिया का फायदा होगा। KKR को लेकर आपका क्या मानना है?
देश से बड़ा कुछ नहीं है।
हाँ, देश से बड़ा कुछ बिल्कुल होना भी नहीं चाहिए, और Gambhir इस बात को जानते भी हैं, वो देशभक्ति की भावना उनके अंदर नजर भी आती है किस तरह से वो काम करते हैं।
बिल्कुल।
KKR में क्या लगता है कि अगला मेंटोर किस तरीके का होना चाहिए, और क्या वो मेंटोर गौतम Gambhir की कमी को पूरा कर पाएगा?
देखिए गौतम की कमी को तो कोई भी पूरा नहीं कर सकता कि अगर आप पहले साल आते ही टीम को चैंपियन बना दें तो ऐसे को तो आप रिप्लेस नहीं कर सकते हैं, कोई चांस ही नहीं है।
ठीक है, बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही बात। हम्म,
लेकिन अगर आप, मुझे ऐसा लगता है कि जो सबसे ज़्यादा जो अगर आप देखते हैं के के की टीम देखेंगे, ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा चेंजेस कर दिए थे, कितने खिलाड़ी लेके आए होंगे और उनमें से कितने खेले हैं, लेकिन वो सोच होती है ना, जो अप्रोच हो जाती है वो चेंज हो जाती है।
हाँ। हाँ, ज़्यादा चेंजेस नहीं हुए। हम्म, हम्म,
अगर आप पिछले कुछ तीन चार साल पहले फाइनल भी खेले थे, उसके बाद वो कभी भी पिछले दो साल से देखेंगे तो इतना अच्छा प्रदर्शन रहा नहीं था के के आर का।
हम्म, बिल्कुल सही बात,
लेकिन इस साल से शुरुआत से जैसे क्रिकेट खेल रहे थे वो फ्रीडम दिख रही थी उनमें, वो दिख रहा था कि है ना जब ग्राउंड में उतरे हैं तो चैंपियन बनने के लिए उतरे हैं, ऐसे नहीं कि सिर्फ खेल रहे हैं।
बिल्कुल। हम्म,
हर किसी खिलाड़ी ने जिस भी खिलाड़ी को खिलाया उसका रोल वो क्लियर था, उसको पता था कि मेरा रोल ये है, मैं इस समय पे ये ऐसा प्रदर्शन करना है या क्या-क्या मुझे रोल दिए जा सकते हैं, मतलब किस किस जगह पे मेरा इस्तेमाल हो सकता है।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो वो टीम दिख रही थी आपको और टीम के ना गोल्स क्लियर लग रहे थे। अब वो कौन मेंटोर बनता है, वो क्या क्लैरिटी लेके आता है, वो बहुत अलग हो जाता है। लेकिन गौतम की कोई रिप्लेसमेंट नहीं है।
हम्म। गौतम की रिप्लेसमेंट नहीं है, लेकिन ऐसा खबरें आई हैं कि आप KKR में कहीं मैनेजमेंट में जुड़ सकते हैं, सपोर्टिंग स्टाफ में, क्या जाने वाले हैं? Gambhir जी से बात हुई?
मेरे पास तो ये खबर नहीं है, आपके पास है तो मुझे पता नहीं है।
<laughs> अगर मौका मिले।
नहीं देखिए के के आर के जब इतने साल आप खेले हैं, दो बार चैंपियन बने, अगर ऐसा कोई ऑप्शन मिलती है तो वाई नॉट, करनी भी चाहिए, क्योंकि उस दिल, उस टीम से दिल से जुड़े हुए आप।
हम्म। हम्म।
जब हम आईपीएल में जो कमेंट्री कर रहे थे तो जब वो टीम जीती थी ना तो अलग सी खुशी होती थी, क्योंकि you know जब आप इस टीम के साथ इतना दिल से जुड़े हुए, आपने उसको वहाँ पे रहे हो, दो बार चैंपियन बने हो, तो उस टीम है ना वो आपके दिल में रहती है, तो जब वो जीतती है ना तो आपको बहुत अच्छा लगता है।
हम्म। बिल्कुल वो तो।
और जिस तरीके से इस साल क्रिकेट खेल रहे थे ना, शुरू में आपकी और मेरी काफ़ी बातचीत हुई, आप भी के के आर के बहुत बड़े फ़ैन हैं, तो वो हमेशा लगता था यार ये टीम है ना बहुत ज़बरदस्त खेल रही है, इस टीम को हराना बहुत मुश्किल होगा इस सीज़न में।
<laughs> हाँ हाँ हाँ। हर खिलाड़ी चैंपियन की तरह खेल रहा था, लड़ रहा था मैदान पर हर खिलाड़ी।
मैं जब पहले भी कह रहा था कि टीम के ना जो गोल्स थे काफ़ी क्लियर दिख रहे थे, और जो टीम उतर रही थी ना आपको साफ दिख रहा था कि यार ये टीम है ना चैंपियन बनने के लिए उतरी है, ये टीम मैच जीतने के लिए उतरी है।
हम्म।
चैंपियन का तो शुरुआत से कोई नहीं सोच सकता, लेकिन आप ये ज़रूर सोच सकते हैं कि यार जिस मैच में उतरे ना उस टीम उस मैच को कैसे जीतना है।
हम्म। हम्म। सुनील नरेन का किस्सा जानना चाहूँगा क्योंकि तमाम क्रिकेट फैंस को नहीं पता होगा, आज मैं आपके मुँह से सुनना चाहता हूँ किस्सा। आज दुनिया सुनील नरेन को बल्लेबाज के तौर पर जानते हैं कि आते हैं चौका छक्के मारने शुरू कर देते हैं। आज से 10-12 साल पहले सुनील नरेन कैसे थे जब आप बताते थे कि बल्ला भाँग के खेलते थे?
<laughs> देखिए सुनील को जब आप देखते हैं ना तो वो नॉर्मल आप वेस्ट इंडीज़ को देखेंगे ना तो ज़ोर शोर दिखेगा आपको, लगातार वो गपशप होती हुई दिखेगी, जहाँ हो जाएँगे तो माहौल ज़बरदस्त रहता है।
हाँ। हाँ। चिल रहते हैं।
लेकिन सुनील बिल्कुल टिपिकल वेस्ट इंडीज़ नहीं है।
हम्म।
अगर आप देखते हैं बहुत ही शांत खिलाड़ी हैं, आराम से चुपचाप से रहने वाला बंदा है, ज़्यादा गपशप नहीं, तो एक आधी बात करेगा लेकिन मस्त बात करेगा।
हम्म।
और you know उस टाइम में जब वो शुरुआत में जब के के आर में आए थे, बैटिंग आती नहीं थी, कोई नहीं जानता था सुनील नारायण को कि भाई यार ये बल्लेबाजी भी कर सकता है।
हम्म। हम्म।
शौक शुरुआत से था, बल्लों का शुरुआत बहुत ज़बरदस्त शौक है, जहाँ भी जाएंगे वो बैट देख एकदम चेक करते रहेंगे, वो शुरुआत से आता है।
हम्म। हम्म।
अच्छा बॉलिंग करते नहीं थे किसी को, क्योंकि उनको था कि यार जब मैं इंटरनेशनल क्रिकेट खेल रहा हूँ तो उनकी जो ताकत थी वो ताकत ही तो उंगलियों में थी।
हम्म। हम्म। हम्म, बिल्कुल सही बात है।
अगर उंगलियां लोगों ने पकड़नी शुरू कर दी, वो गेंद से हाथ छूटती हुई लोगों ने पकड़ना शुरू कर दिया, क्योंकि बहुत सारे फ्रेंचाइजी क्रिकेट में आपकी टीम के जो हिस्सा होते हैं वो जाके इंटरनेशनल क्रिकेट में आपकी विरोधी के रूप में खेल रहे होते हैं, तो आप अपनी ताकत नहीं दिखाना चाहते हैं, आप ये कहते हैं जो मेरी ताकत है ना मेरे पास ही रहे।
हम्म। हम्म हम्म बिलो ड्यूटी में खेल रहे हम्म।
तो कभी भी you know आप नेट्स में बॉलिंग नहीं करते थे, मुझे भी पकड़ना पड़ता था उनको कि थोड़ी बहुत मुझे सिंगल विकेट ही कर दो, ताकि क्योंकि मुझे स्टंपिंग और कैच मुझे ही पकड़ने हैं आपकी गेंद पे, तो मुझे तो आइडिया होना चाहिए कि आपकी बॉल कैसे निकलती है हाथ से, कब आप क्या करते हैं, तो मुझे आपको हाथ से पकड़ना बहुत ज़रूरी है।
हम्म। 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 हाँ सही बात सही बात। हम्म। हम्म।
तो थोड़ी बहुत तो मुझे कर देते गेंदबाजी, अदरवाइज वो गेंदबाजी सिर्फ ग्राउंड में आते थे प्रैक्टिस के टाइम में, कुछ नहीं करते थे, सिर्फ लोगों के बैट चेक करते रहते थे और कुछ नहीं करते थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
फील्डिंग का उनको अभी तक कोई मतलब नहीं है, तब भी कोई मतलब नहीं था।
हाँ।
हाँ, अब ये है कि थोड़े बहुत कैचेस पकड़ लेते हैं, गेंदबाजी वो करते नहीं थे किसी को।
<laughs> हम्म।
तो मतलब वो शुरुआत से ही अगर आप देखते हैं ना बहुत ही करेक्टर ही अलग है, बिल्कुल चुपचाप से रहने वाले हैं, बहुत ही मस्त बंदे हैं और बैट का शुरुआत से शौक है।
हम्म।
ये तो इस साल लोगों ने देखा कि कितनी ज़बरदस्त बैटिंग कर सकते हैं, लगभग 500 के हिसाब से रन बनाए, 500 के लगभग रन बनाए, लेकिन वो शुरुआत से यहाँ देखें बैटिंग का शौक बहुत था, हमेशा ढूंढते रहते थे मौका किस तरीके से वो मौका मिले कि अच्छी बल्लेबाजी करने का, कि रन्स बनाने का, नेट्स में खेलने का मौका मिल जाए।
हम्म। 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 पाँच सौ हाँ। हम्म। हम्म।
लेकिन शुरू के दो तीन साल तो उनको ज़्यादा मौके मिलते नहीं थे बल्लेबाजी, नेट्स में भी नहीं मिलते थे, मैच तो छोड़ो।
हम्म हम्म। तो Gambhir ने कैसे मौका दिया उनको पहली बार? क्या सोचा होगा Gambhir ने? आप अगर बता सको उसको।
मुझे ऐसा लगता है कि 2016-17 के आसपास कहीं पे किसी तो लीग में जाके उनको ओपन करने का मौका मिला था।
हम्म।
I think big bash में कहीं बैटिंग करने का मौका मिला था, वहाँ उन्होंने ठीक ठाक बैटिंग करी थी।
हम्म किसी लीग में हाँ। हम्म।
और वहाँ से ही वो ना फिर वो बिलीव आना शुरू हुआ कि यार ये लड़का बैटिंग में भी अच्छा कर सकता है।
हम्म।
और फिर वो जो मौके मिलने शुरू हुए तो शुरुआत अगर आप देखते हैं दो तीन साल में तेज़ी वाली शुरुआत दे देते टीम को।
हम्म।
और पावर प्ले का फ़ायदा उठाना बहुत ज़रूरी है।
हम्म।
ज़रूरी नहीं है आपकी टीम में ऐसा प्लेयर होंगे जो हर मैच में आपके लिए सत्तर अस्सी रन बनाए।
हम्म।
अगर आप छः ओवर में जाके दस बॉल में बीस रन बना देते हो, पंद्रह बॉल में तीस रन बना देते हो, अपनी टीम का काम बहुत अच्छे से कर दिया।
हम्म।
और टीम का काम सुनील नारायण बहुत बड़े तरीके से करते थे।
हम्म।
लेकिन जिस अंदाज से उन्होंने इस साल बैटिंग करी है ना, मुझे याद है जिस मैच में उन्होंने सेंचुरी बनाई है, शुरुआत तेज़ी से नहीं मिली थी, शुरुआत में स्ट्रगल कर रहे थे, लेकिन वो उनको भरोसा था कि मैं ये काम कर सकता हूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
सुनील नारायण एक पिंच हिटर से Sunil Narine as a batter, वो सोच इस बार बिल्कुल अलग हुई है।
As a opener हाँ। हाँ बिल्कुल।
इस बार वो बतौर बल्लेबाज खेलें कि मैं अगर ओपन करने जा रहा हूँ ना तो मैं बैटिंग से भी टीम को मैच जिता सकता हूँ।
हम्म। हम्म।
उससे पहले जब आप देखते थे ना तो सुनील नारायण क्या था, सोच क्या थी कि तेज़ शुरुआत देनी है।
हम्म।
लेकिन इस बार जो सोच दिखी ना, उस सोच वो ये देखी कि मैं बल्ले से भी मैं अपनी टीम को मैच जिता सकता हूँ, और वो बहुत बड़ा बदलाव था और इसी वजह से सुनील नारायण ने इतने लंबे रन बनाए सीजन में।
थोड़ी मैच्योरिटी नज़र आई इस बार। हम्म। आईपीएल 2024 तो केकेआर जीत गई 2025 अब आने वाला है और उससे पहले उसमें मेगा ऑक्शन होगा। ज़ाहिर तौर पर हर टीम खिलाड़ियों को रिलीज़ करेगी, चार ही खिलाड़ी रख सकती है। इस बार आपको क्या लगता है केकेआर के कौन से चार खिलाड़ी रिलीज़ मतलब रिटेन होने चाहिए?
सुनील नारायण, रसल,
ठीक है। ठीक है।
श्रेयस अय्यर कैप्टन होने चाहिए आपके पास, रिंकू सिंह,
ठीक है। हम्म, ठीक है। रिंकू सिंह। अब कई सारे खिलाड़ियों को बवाल मचा हुआ है कि भाई साहब वरुण चक्रवर्ती ने बहुत अच्छी गेंदबाजी की है, उनको होना चाहिए, हर्षित राणा ने अच्छी गेंदबाजी की है, हाँ चार ही रख सकते हैं।
चार ही तो रख सकते हो।
तो क्या लगता है कि जो अगर इन खिलाड़ियों को छोड़ देंगे तो फिर केकेआर की वो टीम बन पाएगी जैसी इस बार थी? क्योंकि आपके पास हर्षित राणा है, वरुण चक्रवर्ती हैं, आपने बहुत सारे खिलाड़ियों को बनाया है, फिल सॉल्ट भी हैं।
नहीं तो छोड़ क्यों देंगे आप, वापस ऑक्शन में ट्राई कर सकते हैं लेने का। फिल सॉल्ट भी हैं, क्योंकि अगर आप देखेंगे जब आप चैंपियन बनते हैं ना तो आपके प्लेयर्स की डिमांड तो वैसे ही बहुत ज़्यादा आती है, और आप उन बारह तेरह खिलाड़ी में जो आपके प्लेयर्स थे जो लगातार उस टीम को लगातार खेल रहे थे मैचेस, जिन्होंने अच्छा प्रदर्शन भी किया, उनमें आप अगर चार ही रिटेन चार ही रख सकते हैं ना, बाकी तो छोड़ना पड़ेगा ही आपको।
हम्म, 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 हम्म,
फिर आप ये भी देखते हैं कि यार कौन से बेस्ट वो चार खिलाड़ी हो सकते हैं जिनको आप रिटेन कर सकते हैं, कोर ग्रुप बनाना पड़ता है आपको। और ऐसा नहीं है जो अगर मैं कह रहा हूँ चार के बाद वो बाकी आठ खिलाड़ी आपकी से निकल ही जाएंगे, तीन दो तीन प्लेयर्स को तो आप वापस ऑप्शन में लेते ही लेते हो।
हम्म, हम्म,
तो कोर ग्रुप है आपका, अगर आप सात आठ प्लेयर्स भी आपको मिल जाएं वापस तो उससे बढ़िया बात कोई नहीं हो सकती।
हम्म, उससे बढ़िया बात को देखते हैं क्या रणनीति बनती है, लेकिन हाँ।
क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि दो तीन प्लेयर्स तो हंड्रेड परसेंट आपको वापस मिलेंगे। कई बार ऐसा भी होता है जैसे आप हर्षित राणा की बात कर रहे हैं, फिल सॉल्ट की बात कर रहे हैं, आप वेंकटेश अय्यर की बात कर रहे हैं, नीतीश राणा की बात कर रहे हैं, बहुत सारे खिलाड़ी ऐसे हैं कि जो आपकी टीम के लिए बहुत ज़बरदस्त प्रदर्शन किया है, लेकिन आप उनको रिटेन नहीं कर पा रहे हैं।
हम्म, हम्म।
फिर आप ऑक्शन में लेने की ट्राई करते हैं, उनमें से कुछ खिलाड़ी ऐसे भी होंगे जो आपके पर्स से बाहर निकल जाएंगे कि नहीं यार इस खिलाड़ी को तो हम खरीद पाएंगे ही नहीं वापस।
हम्म। हम्म।
जो बेस्ट पॉसिबल में आप अगर तीन खिलाड़ी को वापस लिया है ना, तो उससे बेहतर कुछ नहीं हो सकता।
हम्म। कुछ नहीं हो सकता, सही बात है। एक Rohit शर्मा को लेकर सवाल मैं आपसे करना चाहूँगा। Rohit शर्मा को लेकर आईपीएल में क्या बवाल मचा आपने देखा 2024 में?
क्या बवाल मचा?
ऐसा भी खबर आ रही है कि शायद मुंबई को छोड़ने वाले हैं। अगर छोड़ेंगे तो किस टीम में आपके हिसाब से जाना चाहिए Rohit शर्मा को?
जो ऑक्शन में सबसे ज़्यादा पैसे देगा।
<laughs> सही बात है, जो ऑक्शन में सबसे ज्यादा पैसे थे, लेकिन किस टीम को जरूरत है Rohit जैसे कप्तान की?
क्योंकि देखिए अगर आप एक बार ऑक्शन में चले गए, सभी टीमों को, दस की दस टीमों को, Rohit जैसे प्लेयर की किसको ज़रूरत नहीं है, किसको ज़रूरत नहीं है, आप मुझे बताओ।
हम्म। हम्म। हम्म, सही बात है। हाँ, Rohit जैसे खिलाड़ी मतलब एज ए ओपनर के साथ साथ एज ए कप्तान के तौर पर।
यार कौन से ऐसे प्लेयर आपके पास मिलते हैं जो आपको एज ए ओपनर इतना बढ़िया आपका रिकॉर्ड है, एज ए कैप्टन इतना बढ़िया रिकॉर्ड है, तो Rohit जैसा प्लेयर अगर आपकी टीम में हो उससे बढ़िया बात तो कोई हो ही नहीं सकती।
हम्म। हम्म।
और मुझे लगता है अगर Rohit ऑक्शन में आने का डिसाइड कर लेते हैं तो दस की दस टीमें अपना पर्स खोल के बैठी हुई हैं, किसी तरीके से भी ये खिलाड़ी मिल जाए।
हम्म। हम्म, ये खिलाड़ी सही बात है, Rohit अगर ऑक्शन में आएंगे तो भाई साहब बवाल मच जाएगा, सीधी सीधी सी बात है।
<laughs> भौकाल।
टिप भौकाल, भौकाल टाइट हो जाएगा, बिल्कुल सही बात है, भौकाल टाइट हो जाएगा। अब टीम इंडिया टी ट्वेंटी विश्व कप के बाद एक नए दौर से गुजरेगी। खबर है कि सीनियर खिलाड़ी जो हैं शायद उनको मतलब उनका दौर खत्म हो चुका है, नई नई टीम बनाई जाएगी, Gambhir आ जाएंगे, जाहिर तौर पर नए नई मतलब टीम का गठन करेंगे। नई टीम में किस खिलाड़ी को कैप्टन देख रहे हैं आप?
देखिए मुझे ऐसा लगता है कि इस चीज़ को गौतम से रिलेट करना ना गलत बात है, क्योंकि जब ये वर्ल्ड कप ख़त्म होता है तो सेलेक्टर्स, कोचेस या सीनियर्स खिलाड़ी बैठ के ये डिसाइड करते हैं कि अब अगर जब नेक्स्ट वर्ल्ड कप है उस वर्ल्ड कप में आप किन किन खिलाड़ी को, इस टीम के जो खिलाड़ी हैं, जो ये खिलाड़ी वर्ल्ड कप खेले हैं, उनमें से कौन कौन से खिलाड़ी ऐसे हैं जो नेक्स्ट वर्ल्ड कप के लिए भी हमारे लिए अवेलेबल होंगे, अपनी प्राइम फिटनेस में होंगे, अपने करियर के पीक पे होंगे, क्योंकि आप वर्ल्ड कप में चाहते हैं कि आपके जो पास वो खिलाड़ी हों जो अपने करियर के पीक पे हों।
हाँ बिल्कुल सही बात है। हम्म। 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 खेल सकते हैं। हम्म।
तो उसमें गौतम ज़रूर अगर इंडियन टीम के जब कोच बनेंगे तो देखेंगे कि नेक्स्ट दो साल के बाद आपके पास कौन-कौन से खिलाड़ी आपके पास कोर ग्रुप होना चाहिए जो उस वर्ल्ड कप में आप लेके जा सकते हैं।
हम्म।
बहुत ज़्यादा बदलाव कभी भी नहीं होंगे।
हम्म।
आप फिर ये भी देखते हैं कि आपके पास कौन-कौन से ऐसे खिलाड़ी होंगे जिनको समय देना है कि दो साल तक वो तैयार हो जाएं, इतना एक्सपीरियंस उनके पास हो कि वर्ल्ड कप में जब जाए ना तो अपने बिल्कुल उनकी तैयारी पूरी हो।
हम्म।
तो कैप्टन, कैप्टन्स की अगर आप बात करते हैं बहुत सारे ऑप्शंस हैं। अगर आप भारतीय टीम की अगर आप बात करते हैं या आईपीएल की आप ब्यूटी देखते हैं तो उसने इतने सारे लीडर्स तैयार कर दिए ना, तो लीडर्स, लीडर्स की भरमार है इंडियन क्रिकेट के पास, चाहे वो शुभमन गिल हों, चाहे वो ऋषभ पंत हों, चाहे वो हार्दिक पांड्या हों।
हम्म। हम्म।
आपके पास बहुत सारे ऐसे लीडर्स हैं जो आगे जाके अगर Rohit शर्मा कहते हैं कि मैं नेक्स्ट वर्ल्ड कप नहीं खेल रहा हूँ, तो नेक्स्ट जो लीडर्स हैं वो बिल्कुल तैयार हैं इस टाइम इस टीम को और आगे ले जाने के लिए।
हम्म। हम्म।
तो मुझे नहीं लगता यहाँ भारतीय क्रिकेट के पास बिल्कुल भी कमी है कैप्टन्स की या लीडर्स की। ऑलरेडी इस टीम में बहुत अच्छे अच्छे लीडर्स हैं जो इस टीम को मुझे लगता है दो स्टेप और आगे लेके जा सकते हैं।
हम्म।
और आप अगर पूछते हैं कि कौन-कौन से लीडर्स हो सकते हैं तो मुझे लगता है ऋषभ पंत एक बहुत अच्छे लीडर बन सकते हैं आपकी टीम के लिए, शुभमन गिल बहुत अच्छे लीडर हैं।
शुभमन गिल को बना भी दिया गया।
एंड देन आप देखते हैं हार्दिक पांड्या।
हम्म।
तीनों ही आपके पास ऐसे खिलाड़ी हैं जो आगे फ्यूचर हैं भारतीय क्रिकेट का और तीनों के पास वो लीडरशिप की एक्सपीरियंस भी है।
एक्सपीरियंस भी है, बिल्कुल आपकी बात ठीक है। यहाँ पे अगर मैं आपसे कुछ क्विक सवाल पूछूंगा क्योंकि हम अपने podcast के आखिरी दौर में हैं। टीम इंडिया के तीन कैप्टन बताऊंगा, उन तीन कैप्टन में आपको बताना बेस्ट कौन है।
मेरे लिए तो गौतम Gambhir, पूछो ही मत।
नहीं नहीं, नाम लूंगा, नाम से आपको बताना है। धोनी, Rohit और virat kohli।
इंडियन टीम के लिए की आईपीएल?
हाँ, इंडियन टीम के लिए
धोनी।
धोनी। आईपीएल में Rohit, धोनी और गौतम।
मेरे लिए गौतम।
गौतम, ठीक है। तीन बल्लेबाजों के तौर पर बताऊंगा आपको किसका, सहवाग, सचिन, द्रविड़।
सचिन सर।
सचिन सर, बिल्कुल, देखिए बिल्कुल जितना कारनामा उन्होंने किया है वो जाहिर तौर पर मतलब दुनिया क्रिकेट सलाम, पूरा दुनिया का क्रिकेट सब सलाम करते हैं, तो जाहिर तौर पर उनसे बड़ी बात नहीं है। और मैं तो वो भी तस्वीर देख रहा था जब सचिन सर आए थे और जब हम वहाँ थे, सचिन सर आपको पहचान गए तो बोला था कि क्या हाल चाल है, ये जाहिर तौर पर बड़ी बड़ी बात थी।
भगवान, उस दिन भगवान के साक्षात दर्शन हुए थे।
साक्षात दर्शन।
<laughs> क्योंकि देखिए जब आप सचिन सर को देखते हैं तो हमारे लिए तो भगवान है, मतलब उनको हम बचपन से ही क्रिकेट जब बैटिंग बैट पकड़ा था उनको देखते हुए आ रहे थे कि बिल्कुल भारतीय क्रिकेट को चेंज कर दिया उन्होंने।
हाँ।
जब आप देखते हैं कि जिस तरीके से, जिस अंदाज में उन्होंने बैटिंग करी है, जिस तरीके से बड़े मैचेस में प्रदर्शन किया है, मुझे लगता है कि भारतीय के क्रिकेट में जो बदलाव आया है उनकी बैटिंग की वजह से वो बदलाव आया है।
हम्म। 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 हम्म।
तो हम तो मतलब उनको देख लें ही बहुत बड़ी बात है।
कोई ऐसा मलाल रह गया कि यार ये चीज हो जानी चाहिए थी आपके जीवन में टीम इंडिया में खेलने में, होना भी नहीं चाहिए।
कोई मलाल नहीं, मलाल होना भी नहीं चाहिए लाइफ में, कभी भी मलाल नहीं होना चाहिए।
चलिए, बहुत अच्छी बात है।
जब आपके पास जो कुछ है ना, जब आप हिम्मत मार सकते हो ना, मार लो, बाद में मलाल मनाने का कोई फ़ायदा नहीं है।
हाँ। हम्म। हम्म।
बाद में मलाल वो मनाते हैं जो मेहनत नहीं करते, जो सही टाइम पे मेहनत नहीं करते।
हम्म। हम्म।
अगर आप सही टाइम पे मेहनत करोगे ना तो मलाल की ज़रूरत नहीं पड़ती आप।
हम्म। हम्म। तो ठीक है, आ, तमाम तरीके की बातें हुई, क्रिकेट के मुद्दों पर अलग-अलग बातें हुई, manvinder bisla जी हमारे साथ थे। आपको ये खबर वीडियो कैसी लगी कमेंट करके अपनी राय ज़रूर दीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि इस तरह के अपडेट मिलते रहेंगे। Thank you very much.